हेलो स्टूडेंट्स, मैं रवि रंजन आप लोगों का स्वागत करता हूं magnet brains hindi medium में, जो कि आपको प्रोवाइड करता है कंप्लीट वीडियो कोर्स, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ऐसा कुछ भी नहीं है कि भाई एक आपने क्लास ली, दो क्लास ली, उसके बाद आपसे कहा जाए वीडियो को परचेज किया जाए, बिल्कुल भी नहीं। फ्री मतलब बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाला है। और इसी बात के साथ हम करते हैं क्लास को स्टार्ट। और आज हम क्लास की बात करते हैं तो क्लास में स्टार्ट करने वाले एक न्यू टॉपिक जिसका नाम है समांतर श्रेणी। और इस समांतर श्रेणी का आज करेंगे कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, यानी एक वीडियो के अंदर पूरे चैप्टर को करेंगे फिनिश। और इस चैप्टर में हम देखेंगे क्या क्या चीज़, तो पहले बात करते हैं भाई क्या क्या चीज़ें हमें पढ़नी है इस चैप्टर में। तो इस चैप्टर में हम देखेंगे भाई इसके सारे कंसेप्ट को क्लियर करेंगे कि भाई इसका कंसेप्ट क्या है, ये एपी होती क्या है, उसके बारे में पूरा डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे एनसीईआरटी में, पूरे एनसीईआरटी के निचोड़ की बात की जाए, यानी ऐसा नहीं आपको सारे क्वेश्चन करने हैं, उसके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं वो आपके सामने लेकर आया हूं मैं, जो कि आपके बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो आप हमारे साथ बने रहिए और इसमें देखिए इस चैप्टर को हम करते हैं बिल्कुल, कहते हैं ना, बिल्कुल फिनिश करेंगे इसको। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं क्या क्या टॉपिक है मेन। तो यहां पर क्या है, सबसे पहले हम देखेंगे एपी की भूमिका। अब एपी क्या है, तो समांतर श्रेणी को इंग्लिश में कहते हैं arithmetic progression, ठीक है, और उसी को कहा जाता है एपी, यानी इस समांतर श्रेणी का नाम एपी भी होता है। ठीक है, तो आप एपी भी कह सकते हैं इसको, तो हम एपी के नाम से देखेंगे इसमें। तो यहां पर सबसे पहले देखेंगे एपी की भूमिका, यानी एपी होता क्या है। पहला मुद्दा ये रहेगा एपी को जानना कि एपी होता क्या है। ठीक है, उसके बाद हम चलेंगे ए एपी के एनवे पद के बारे में, यानी इसमें मेनली दो टॉपिक हैं, एपी के एनवा पद और एन पदों का योग, इन दोनों पे के बेस पर आएंगे क्वेश्चंस। ठीक है, यही मेन दो टॉपिक हैं जिसके बेस पर हमारे क्वेश्चन बनने वाले हैं इस चैप्टर में। तो पहला कंसेप्ट देखेंगे हम कि एपी होता क्या है, उसके बाद इन दोनों को भी क्लियर करेंगे कि भाई क्या चीज़ है। ठीक है, चलो भाई, तो इसमें सबसे पहले देखते हैं भाई एपी की भूमिका। अब एपी की एपी क्या है, समांतर श्रेणी। श्रेणी पहले पता होना चाहिए श्रेणी क्या होता है, उसके बाद देखेंगे समांतर क्या है। ठीक है, तो श्रेणी क्या होती है, तो श्रेणी क्या होता है, कोई भी श्रेणी क्या है, श्रेणी बनती है एक पैटर्न से बनती है, प्रतिरूप से बनती है कि भाई एक लगातार बढ़ रहा है, वो किस हिसाब से बढ़ रहा है, जुड़ रहा है, घट रहा है, गुना हो रहा है, भाग हो रहा है, जो भी हो रहा है, लेकिन एक लगातार सिस्टमेटिक तरीके से बढ़ता है, वो श्रेणी होती है। ठीक है, अब उस श्रेणी के लिए क्या है, कोई पैटर्न बनना चाहिए। अब पैटर्न की बात करूं तो हमारे नेचर में भी बहुत से पैटर्न है, ठीक है, जो हमारे नेचर में हमें दिख सकते हैं। ठीक है, अब ये पैटर्न क्या होता है, तो पैटर्न आपका है, हिंदी में कहते हैं प्रतिरूप। ठीक है, प्रतिरूप है, पैटर्न है, और वो कैसा है, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर ये भुट्टा आपके सामने दिख रहा है। तो भुट्टे की बात करें तो इसमें देख रहे हो इसके दाने कितने एकदम लाइन वाइज पिरोए हुए हैं, एकदम लाइन वाइज, पहले छोटा बड़ा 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 बड़ा, इस तरह से, मतलब एक सिस्टमेटिक तरीके से बिल्कुल लगातार बढ़ रहा है, एक पूरे पैटर्न में बनना रखा हुआ है। ठीक है, तो ये एक पैटर्न बन रहा है। नेक्स्ट की बात करें, यहाँ पर देखो मधुमक्खी का जो छत्ता है, उसके अंदर देख रहे हो जो छः छः से हैं वो भी बिल्कुल पैटर्न में लगे हुए हैं, लगातार फॉर्म में लगे हुए हैं, ठीक है। उसके बाद जैसे सूरजमुखी का फूल है, इसमें देखें तो इसके जो इसके जो पंखुड़ियां हैं वो भी देखो कितने सुंदरता से पैटर्न में बिल्कुल लगी हुई है, लगातार में लगी हुई है। ऐसा नहीं है कि ऊपर एक नीचे, ऐसा नहीं है, ठीक है, एक लगातार फॉर्म में पूरी लगी हुई है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखें पाइन कोन है, इसकी जो डंडे डंडे से निकले हुए हैं ये भी देखो एक पैटर्न में बिल्कुल लगे हुए हैं, ठीक है, लगातार से। तो ये क्या एक लगातार फॉर्म में बना हुआ है भाई, जैसा नीचे है उसके हिसाब से थोड़ा कम है, थोड़ा कम है, थोड़ा कम है, इस तरह से पूरी सीरीज में चल रहा है, श्रेणी में चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ से पैटर्न बनता है, ठीक है भाई। ये तो हमने देखा नेचर से हमें प्राप्त हो रहा है पैटर्न, और कुछ पैटर्न होते हैं, बहुत से पैटर्न होते हैं, कुछ नहीं बहुत से पैटर्न होते हैं जो हमारे रियल लाइफ में भी होते हैं। अब रियल लाइफ के पैटर्न को समझेंगे तो जाके हमें समझ में आएगा भाई एपी क्या है, हम कौन सी वाली श्रेणी को एपी कहेंगे, ठीक है, ठीक है, कौन सी वाली श्रेणी को पहले समझेंगे श्रेणी क्या है, ठीक है, श्रेणी के बाद आएंगे भाई कौन सी वाली श्रेणी को एपी कहा जाता है, यानी समांतर श्रेणी कहा जाता है। चलो भाई, तो पहले तो हमने देखा कि पैटर्न से बनता है श्रेणी, ठीक है। अब देखते हैं कुछ छोटा और एग्जाम्पल। अब देखो इस एग्जाम्पल में ये क्या है, पप्पू सिंह ने एक व्यापार, देखो ये देखो पप्पू सिंह, वाह क्या स्माइल कर रहा है पप्पू सिंह भाई, इसकी खुशी का राज क्या है, पहले हम देखते हैं इसकी खुशी का राज क्या है। तो राज की बात करते हैं तो यहां लिखा है देखो, पप्पू सिंह ने एक व्यापार शुरू किया जिसमें उसकी कमाई दो हजार रुपये प्रत्येक दिन बढ़ती है। वाह, इससे बड़ी बात होगी क्या, इससे क्या बड़ी बात होगी कि भाई साहब मतलब क्या है, इसने एक बिजनेस स्टार्ट किया और पर डे दो हजार रुपये बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। तो भाई खुश हो क्यों ना, क्यों ना खुश हो ये, देखो कितना स्माइल हो रही है। अब यहाँ देखते हैं भाई इसके बिजनेस के बारे में, भाई क्या शेड्यूल था, किस तरह से ये पैसा कमा रहा था। तो देखा हमने तो पहले दिन तो उसके बिजनेस में दो हज़ार रुपये का प्रॉफिट हुआ है, कमाई दो हज़ार रुपये हुई है और कुल कमाई दो हज़ार रुपये। लेकिन दूसरे दिन क्या हुआ, दो हज़ार रुपये बढ़ गए उसमें। तो बढ़ते दूसरे दिन की कमाई कितनी है, तो चार हज़ार रुपये। वाह, बहुत बढ़िया प्रोग्रेस है, ठीक है। तीसरे दिन की बात करें तो चार हज़ार तो पहले कमा रहा था वो, लेकिन दो हज़ार रुपये और बढ़ गया, तो अब तीसरे दिन उसने छः हज़ार रुपये कमाना शुरू कर दिया। चौथे दिन दो हज़ार और बढ़ गया तो आठ हज़ार हो गया, पांचवें दिन दस हज़ार हो गया, और इसी तरह से बढ़ता जा रहा है भाई, बहुत बढ़िया। यानी कि ये बंदा किस तरह से कमा रहा है कि हर बार दो दो हज़ार रुपये बढ़ते जा रहे हैं। तो यहाँ पे जो ये पैसों आ रहे हैं, जो कुल आ, कुल अमाउंट आ रहा है, कुल पैसे जो आ रहे हैं, ये एक श्रेणी बन रही है पूरी। श्रेणी कैसे बन रही है, तो दो हज़ार, चार हज़ार, छः हज़ार, आठ हज़ार और दस हज़ार, इस तरह से पैटर्न बनता जा रहा है पूरा, ठीक है। तो यहाँ आप देख पा रहे हैं कि ये पूरा एक पैटर्न, पैटर्न कैसा है इसका, इसका पैटर्न क्या है, रूल क्या है, मतलब फॉर्मूला क्या है जिस हिसाब से श्रेणी बन रही है। तो फॉर्मूला ये है कि हर हर पद में दो हज़ार रुपये जुड़ जाते हैं। पहली बार दो हज़ार था, अगली बार दो हज़ार जुड़ गया, फिर दो हज़ार जुड़ गया, यानी इसका रूल ये है कि इसके अंदर दो हज़ार रुपये हर बार जुड़ते जा रहे हैं। इस अनुसार ही ये श्रेणी बन गई है, ठीक है, इस अनुसार ये श्रेणी बन गई। चलो भाई ये श्रेणी बन गई इसकी दो हज़ार, चार हज़ार, छः हज़ार, आठ हज़ार, बिल्कुल अच्छी बात है। तो इसका हमने देख लिया भाई पप्पू सिंह किस अकॉर्डिंग कमा रहा था और उसकी कमाई का हम श्रेणी किस प्रकार बना पा रहे थे, ये हमारी रियल लाइफ के अकॉर्डिंग है, ठीक है। चलो भाई उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल पे। अगला एग्जाम्पल, वाह, ये कौन है हमारा? लल्लू लाल। लल्लू लाल है कि किसी कंपनी में तनख्वाह दस हजार रुपये प्रति माह, मतलब इसकी क्या लग गई, जॉब लग गई है, और जॉब लगती दस हज़ार की सैलरी पे जॉब लग गई, और ये बंदा बिल्कुल खुश, भाई बिल्कुल राजी हो गया, तो चलो भाई अच्छी बात है। और साथ साथ ही हर माह पाँच सौ रुपये बढ़ जाते हैं। अब इससे अच्छी बात क्या होगी इसके लिए कि भाई ये दस हज़ार की सैलरी है और हर महीने पाँच सौ रुपये बढ़ जाते हैं, भाई बहुत टैलेंटेड है, मतलब बड़ी अच्छी नौकरी लग गई, अच्छी बात है। और तभी इसकी स्माइल आ गई है, इसकी स्माइल का यही राज है। चलो भाई इसके बारे में देखते हैं। भाई पहले माह में कितने तनख्वाह थी, दस हज़ार रुपये थी, उसको मिले दस हज़ार रुपये। लेकिन अगले माह इसका जैसा कहा गया था कि पाँच सौ रुपये बढ़ जाएगा, तो देखो पाँच सौ रुपये बढ़ा दिया, ठीक है, मालिक बड़ा ईमानदार है, पाँच सौ रुपये बढ़ा दिया है। पाँच सौ बढ़ाते के साथ हो गया दस हज़ार पाँच सौ। चलो भाई उसके बाद नेक्स्ट की बात करें, तीसरे माह में फिर से पाँच सौ पाँच सौ रुपये बढ़ गया, और पाँच सौ बढ़ते अब हो गया ग्यारह हज़ार, फिर पाँच सौ बढ़ गया तो ग्यारह हज़ार पाँच सौ, फिर पाँच सौ बढ़ गया बारह हज़ार। यानी क्या हो रहा है, यहाँ पर भी एक श्रेणी आपको दिख पा रही है कि भाई पहले दस हज़ार था, दस हज़ार पाँच सौ था, ग्यारह हज़ार था, ग्यारह हज़ार पाँच सौ था, बारह हज़ार था, इस तरह से श्रेणी बढ़ती जा रही है। हमारा यहाँ है ग्यारह हज़ार पाँच सौ हो गया, बारह हज़ार हो गया, और इस अनुसार ही बढ़ता जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर भी हम एक श्रेणी देख पा रहे हैं, और उस श्रेणी का पैटर्न क्या है, उसका रूल क्या है, ठीक है, उसका क्या रूल है, उसका रूल है कि हर महीने पाँच सौ रुपये बढ़ते जा रहे हैं, हर महीने पाँच सौ रुपये बढ़ते जा रहे हैं, जिससे श्रेणी बन गई। चलो भाई ठीक है, ये भी हमारे पास एग्जाम्पल हो गया, बहुत बढ़िया सा। उसके बाद नेक्स्ट की बात करते हैं, तो यहाँ देखिए इसने कहा है किसी बचत योजना में एक धनराशि प्रत्येक तीन वर्ष में पाँच बटे चार गुना हो जाती है। तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं भाई, कुछ धनराशि इसने सेविंग के लिए लगाया था, ठीक है, और वो धनराशि हर तीन साल में पाँच बटे चार गुना हो जाती है, ठीक है। आठ हजार के निवेश की, मतलब उसने कितना पैसा लगाया, आठ हजार रुपये लगाए हैं, तो उसने आठ हजार के निवेश की तीन छः नौ और बारह वर्षों के बाद परि परिपक्वता राशियाँ, मतलब जो बढ़ने वाली, जो लास्ट अमाउंट में जो बचता है, जो मिल, पैसा तो उन्हें उससे मिला, उसकी राशि क्रमशः इतनी इतनी है, ठीक है। अब इसकी बात करते हैं, जैसे कि पहले था आठ हजार, ठीक है, अगले अगले तीन साल बाद क्या होगा, तो भाई इसका पाँच बटे चार गुना हो जाएगा, यानी आठ हजार का पाँच बटे चार गुना हो जाएगा। इसको काटा हमने चार दूनी आठ, दो हजार, यानी ये आ रहा है कितना, दस हजार आ रहा है। यानी पहले साल तो था आठ हजार, मतलब स्टार्टिंग जब ज्वाइन, मतलब जब इसने जमा किया तो आठ हजार था, तीन साल बाद वो दस हजार हो जाता है। उसके तीन साल बाद कितना हो रहा है, तो बारह हजार पाँच सौ हो जा रहा है। तो ये कैसा है, तो इसमें भी हम पाँच बटे चार से गुना करेंगे। जब दस हजार में हम पाँच बटे चार से गुना करेंगे तो ये कटेगा किस पे, ढाई हजार पे, और इसको गुना करेंगे तो आएगा बारह हजार पाँच सौ।
ठीक है, ये बारह हज़ार पाँच सौ आ गया। यानी हम यहाँ पर देख पा रहे हैं कि भाई पहले महीने तो हुआ, स्टार्टिंग में जब उसने जमा किया तो आठ हज़ार, तीन साल बाद हो गया दस हज़ार और तीन साल बाद हो गया बारह हज़ार पाँच सौ। ठीक है, इस तरह से बढ़ता जा रहा है। यानी इसका रूल क्या है, इसका पैटर्न क्या है बढ़ने का, इसका पैटर्न ये है कि भाई कोई भी संख्या थी उसमें पाँच बटे चार गुना होता जा रहा है, हर बार हर बार गुना होता जा रहा है। ठीक है, हर बार गुना हो जा रहा है। सब में पहले में डिफरेंस सेम था कि भाई दो दो हज़ार पे बढ़ रहा था, इसका भी दो हज़ार का अंतर था, इसका भी दो हज़ार का अंतर था, ऐसे था। लेकिन यहाँ पर इसमें दो हज़ार का अंतर है, यहाँ ढाई हज़ार का अंतर है। लेकिन क्यों? क्योंकि इसमें अंतर नहीं देख रहे, इसमें बढ़ किस अनुसार रहा है, ये बढ़ रहा है पाँच बटे चार गुना के हिसाब से बढ़ रहा है। ठीक है, इस हिसाब से बढ़ता जा रहा है। तो ये भी एक श्रेणी बन गई, बिल्कुल भाई ये भी एक श्रेणी बन गई। चलो भाई ठीक है, इसको भी देख लिया हमने। अब आते हैं नेक्स्ट वाले पे। अगला वाला यहाँ पे भुजा भुजाओं एक दो तीन मात्रक यूनिट वाले वर्गों के मात्रक वर्ग की संख्या। मतलब यहाँ पर क्या किया जा रहा है कि ये वर्ग है आपके पास, ये भी इसको वर्ग ही मान लेना, ये वर्ग है आपके पास। ठीक है, इसमें क्या चीज़ है, इसकी साइड एक है, इसकी साइड दो है, इसकी साइड तीन है। अब इनके क्षेत्रफल की बात अगर की जाए तो क्षेत्रफल किस अनुसार होगा, तो हमें मालूम है वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, तो भुजा का वर्ग होता है, यही होता है। यानी हम कहें वर्ग का क्षेत्र, इसका अगर क्षेत्रफल निकालें तो एक का स्क्वायर होगा, इसका क्षेत्रफल निकालें तो दो का स्क्वायर होगा, इसका तीन का वर्ग होगा, मतलब वर्ग वर्ग होता जाता है, यही होता है। तो यहाँ पर जो जो आ, क्या कहते हैं श्रेणी बन रही है, वो किस अनुसार श्रेणी बन रही है, तो श्रेणी बन रही है हमें एक का वर्ग, दो का वर्ग, तीन का वर्ग, यानी हमें श्रेणी प्राप्त हो रही है एक का वर्ग, दो का वर्ग, तीन का वर्ग, और इसी अनुसार से बढ़ता जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर भी तो एक श्रेणी बन रही है, लेकिन उसका फॉर्मूला क्या है, उसका फॉर्मूला है कि प्राकृतिक संख्या बढ़ रही है वर्ग के अनुसार। ठीक है, प्राकृतिक संख्या वर्ग के अनुसार बढ़ रही है, बस वही इसका रूल है। ठीक है, तो ये भी एक श्रेणी बन रही है। चलो भाई, यहाँ से हमने देख लिया कि भाई अलग अलग टाइप के श्रेणी बन रहे हैं। चलो, और श्रेणी के टाइप की बात कहूँ तो श्रेणी क्या है, उपरोक्त जो उदाहरण है कुछ पैटर्न दिखा शो हो रहे थे, सब में अलग अलग कुछ कुछ पैटर्न थे। अब वो पैटर्न क्या थे, या फिर जोड़ना हो सकता है जैसे कि जोड़ने वाला आपने देखा था, या घटाना भी हो सकता है जो कि एग्जाम्पल अभी मिला नहीं, लेकिन हो भी सकता है, घट भी सकता है भाई। ठीक है, घटना भी हो रहा था, गुणा करना, भाग करना, वर्ग करना, और भी बहुत से प्रकार के पैटर्न बन सकते हैं। जरूरी नहीं यही पैटर्न है, और भी बहुत से प्रकार के पैटर्न बन सकते हैं। तो इतने सारे पैटर्न होते हैं, सारे के सारे क्या होते हैं, श्रेणियां होती हैं, सारी श्रेणियां होती हैं। लेकिन हमें कौन सी श्रेणी चाहिए, हमें चाहिए समांतर श्रेणी। ठीक है, हमें चाहिए समांतर श्रेणी। और इस समांतर श्रेणी की बात करूं, नाम में देखो क्या लिखा हुआ है, समांतर श्रेणी।
इस समांतर श्रेणी की बात करूं तो इसमें क्या है, श्रेणी तो हमने देख ली कि बहुत सारी श्रेणी है, लेकिन जिसमें जिसका अंतर समान हो, जिस श्रेणी का अंतर समान हो उसे क्या कहते हैं, समांतर श्रेणी। भाई जिस भी श्रेणी का अंतर समान हो जाए उसे समांतर श्रेणी कहते हैं। अब देखते हैं भाई कौन कौन सा ऐसा है जिसका अंतर समान था, फिर से हम आते हैं उसी पे। या देखिए इसका अंतर क्या चल रहा था, तो इसका अंतर 2000 चल रहा था, इसके बीच का अंतर भी 2000 है, इसके बीच का अंतर भी 2000 है, इसके बीच का अंतर भी सेम 2000 है, और इसके बीच का अंतर भी 2000 है। यानी हम यहाँ पर देख पा रहे हैं हर पदों का अंतर कितना आ रहा है, 2000 आ रहा है। और जिसका अंतर समान उसे कहेंगे समांतर श्रेणी, जिसका अंतर समान उसे कहेंगे समांतर श्रेणी। यानी ये जो श्रेणी बन रही है हमारी, ये जो 8000 और 10000 चल रहा था, ये जो चलता रहा था, तो यहां पर हम देख पा रहे हैं कि इसका अंतर समान है, और जिसका अंतर समान होगा वो क्या होगा, समांतर श्रेणी। ये चीज याद रखना। नेक्स्ट की बात करते हैं तो अगला वाला जो हमारा था, यहां पर जो मिस्टर लल्लू लाल थे, ठीक है, इनकी बात करें तो इसका भी तो अंतर समान था, हर बार पाँच पाँच सौ रुपये घटता बढ़ता जा रहा था, हर बार पाँच पाँच सौ रुपये बढ़ता जा रहा था, तो इसका अंतर समान है, तो अंतर समान है, बिल्कुल समान है, और जब अंतर समान तो वो समांतर श्रेणी होगा, ठीक है, समांतर श्रेणी होगा, बिल्कुल सही। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं दस हजार, दस हजार पाँच सौ, ग्यारह हजार, ग्यारह हजार पाँच सौ और बारह हजार जो चल रहा है हमारे पास, ये सारा समांतर श्रेणी है, मतलब ये समांतर श्रेणी है, ठीक है। चलो भाई ये भी हमने समझ लिया, मतलब यहाँ से हमें एक चीज़ समझ में आई है कि ये समांतर श्रेणी है जितने भी, तो यानी इसमें कहूँ कुछ जुड़ रहा हो या घट रहा हो, कोई जुड़ रहा हो, कुछ संख्या जुड़ रही हो, फिक्स संख्या जुड़ रही हो या घट रही हो, तो ये दोनों एपी में आ सकता है, ये तुम्हारे समांतर श्रेणी में आ सकता है। गुना वाले में कभी आ भी सकता है और मोस्टली टाइम नहीं आएगा, ठीक है। तो इनको आप रहने देना क्योंकि इससे कोई मतलब नहीं है, बस ये इस दोनों से मतलब है, जोड़ने घटाने वाले, यानी कुछ फिक्स संख्या, कोई भाई फिक्स संख्या अगर घट रही हो बढ़ रही हो तो वो क्या हो जाएगा, उसका अंतर तो समान हो जाएगा। यानी अगर मैं घटने वाले का कहूँ कि मान लो पहले दस लिखा है, फिर आठ है, फिर छः है, फिर चार है, इस तरह से जा रहे हैं, तो इसका अंतर कितना है, तो माइनस दो का, इसका अंतर कितना है माइनस दो का, इसका अंतर कितना है माइनस दो का, अंतर तो सेम है ना, माइनस ही सही लेकिन सेम है ना, जिसका अंतर सेम, जिसका अंतर सेम हो जाएगा, समान हो जाएगा, उसे समांतर श्रेणी कहेंगे, ठीक है। चलो भाई इसको भी आप समझ सकते हो बिल्कुल, और आशा करता हूँ समझ तो आ ही गया होगा। अब आते हैं मेन टॉपिक पे आते हैं कि एपी को, ये तो हमने जनरली समझ लिया कि समांतर श्रेणी होता क्या है, ठीक है। अब आते हैं इसको फॉर्मूले बेस्ड पे, ठीक है, कि भाई किस तरीके से इसको लिखा जाता है। तो आएंगे क्या एपी के व्यापक रूप पे, कि उसका रूप कैसा होता है, कैसा हम देख सकते हैं उसको, ठीक है। तो इसकी बात करें तो कोई श्रेणी मैंने लिख दी, जैसे कि मैंने लिखा पाँच सात नौ ग्यारह तेरह, इस तरह से बढ़ता जा रहा है, ठीक है। तो जो पहला पद होता है, इसको, इसके पदों को भी लिख देता हूँ। पदे क्या होते हैं, पहला A one, A two, A three, A four, A five, इस तरह से बढ़ता बढ़ता जा रहा है और लास्ट में ए एन चला जाता है, ठीक है ना। ये तो ये हो गया। ये ए वन क्या मतलब, ए वन मतलब पहला पद, ये दूसरा पद, तीसरा पद, चौथा पद, पांचवा पद, उस तरह से ये एनवा पद है। भाई एन नंबर पे जो पद आएगा उसे एनवा पद कहेंगे, ठीक है भाई। चलो भाई बहुत बढ़िया। अब यहाँ पर देख लेते हैं भाई ए वन को क्या लिख सकते हैं। अब इसमें आपको बता दूं, कोई भी श्रेणी जो होता है उसमें जो ए होता है इसे कहते हैं पहला पद, ठीक है। ए जो होता है वो क्या होता है, पहला पद होता है। तो हम कह सकते हैं इस ए वन को ए ही कहेंगे कि भाई ये तो पहला पद है, ठीक है। अब इस ए में कुछ चीज जुड़ जाती है, कोई चीज जुड़ जाती है, वो जो कुछ चीज जुड़ती है वो क्या होता है, उसे कहते हैं डी, जिसे कहा जाता है, इसे कहेंगे सार्व अंतर, ठीक है। ये आपका क्या होगा, डी क्या होता है, सार्व अंतर, मतलब इसका अंतर, जो अंतर होता है ना, जो अंतर सेम अंतर होता है, जो सेम अंतर होता है सार्व अंतर कहा जाता है। तो इसका अंतर कितना है, दो दो का अंतर हो रहा है सबका, और उस अंतर को कहा जाता है डी, जिसे कहते हैं सार्वंतर। अब बात करते हैं, देखो ये ए था, ए में जब आप डी जोड़ोगे तभी तो दूसरा पद आएगा, भाई पांच में दो जोड़ोगे तभी तो अगला पद आएगा। तो भाई पांच में एक फिक्स नंबर, एक फिक्स नंबर जोड़ा जा रहा है जिसको डी कहते हैं, सार्व अंतर कहा जाता है। यानी दूसरे पद को कह सकते हैं हम ए प्लस में डी कह सकते हैं। चलो भाई तीसरे पद की बात करें तो तीसरे पद में देखो फिर से दो जोड़ना पड़ेगा, यानी एक बार दो जोड़ चुके हैं, फिर से दो जोड़ना पड़ेगा, यानी फिर से डी जोड़ना पड़ेगा। अगर मैं इसमें फिर से डी जोड़ूं तो क्या होगा, तो ये हो जाएगा ए प्लस में दो डी हो जाएगा। चलो भाई ठीक है। चौथे की बात करें तो ये कितना हो जाएगा भाई, एक डी फिर से जोड़ना पड़ेगा, यानी ए प्लस में तीन डी आ जाएगा। पांचवे की बात करें तो ए प्लस में चार डी आ जाएगा। यानी यहां से हम देख पा रहे हैं, क्या देख पा रहे हैं कि जितना जौन सा पद होगा उससे एक कम डी चल रहा है। भाई जौन सा भी पद हो रहा है, जैसे पहले पद में डी है ही नहीं, दूसरे पद में एक डी है, तीसरे पद में दो डी है, चौथे पद में तीन डी है और पांचवें पद में चार डी है। वैसे ही अगर एनवे पद की बात की जाए तो एनवा पद क्या होगा, तो एनवे पद की बात की जाए तो एनवा पद होगा ए प्लस, यहाँ पे इसको ऐसे लेता हूँ, ए प्लस में एन माइनस वन गुने में डी होगा। भाई यही हो रहा है ना, जौन सा भी पद है उससे एक कम डी होगा। देख रहे हैं पांच है तो चार डी, मतलब पांच में से एक कम हो गया। वैसे ही एन के लिए हो जाएगा एन माइनस एक गुने में डी। यानी हम कह सकते हैं ए एन को क्या लिख सकते हैं, ए एन का फॉर्मूला, यहां से ए एन का फॉर्मूला बन गया ए एन मतलब एन पदों का, ठीक है, एनवे पद का क्या फॉर्मूला बन गया है, तो इसका फॉर्मूला बन गया है ए प्लस में एन माइनस एक गुने में डी, ये फॉर्मूला बन गया है ए एन का। ये बिल्कुल याद रख लेना, ठीक है, कि ये फॉर्मूला कैसे बना है। और इस एन ए एन को क्या कहा जाता है, इस ए एन को कहा जाता है एनवा पद, ठीक है, इस ए एन को कहा जाता है एनवा पद। चलो भाई, ए एन को एनवा पद हो गया। एन क्या होता है, एन होता है पदों की संख्या, ठीक है भाई, एन हो, हो रहा है आपका पदों की संख्या, ए एन हो रहा है एनवा पद, डी है सार्वंतर, ए है पहला पद। ये चीजें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर एन पदों के ए, मतलब कि एनवे पद को निकालने का फॉर्मूला ये होगा। ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें हो गई जो मैंने यहाँ पर बता दिया है, जो कि एनवे पद के लिए उपयोगी होगा आपका। जो भी एनवे पद के जितने भी क्वेश्चन होंगे उसके लिए ये आपका उपयोगी बहुत होगा, ठीक है। चलो भाई, तो इसको आप नोट कर सकते हो यहाँ पे। उसके बाद हम आते हैं आगे की चीज़ों में। तो यहाँ पर हम करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी, जो एनसीईआरटी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना, कहते हैं पूरे एनसीईआरटी का निचोड़ जिसे, वो निचोड़ निकाल के लाए हैं आपके लिए, तो बस साथ में बने रहिए। हम्म। अब इसमें देखिए क्या है, प्रश्नावली 5.1 के। अब देखो हर प्रश्नावली के जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वही कराऊंगा उसमें, ठीक है ना। जो कहते हैं ना मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है भाई, पेपर में कई बार आ चुके हैं और आ भी सकते हैं, ठीक है। तो वो चीज़ को लेके चलेंगे। जैसे कि पहले देख लो उसमें क्या है, इसमें लिखा हुआ है पहले में निम्न स्थितियों में संबंध निम्न स्थितियों में संबंध संख्या की सूची एपी है और क्यों। भाई इसमें बताना है भाई एपी है कि नहीं है, वो चेक करना है। तो चेक की बात करें तो किसी बेलन सिलेंडर है में उपस्थित मात्रा, उपस्थित की मात्रा जबकि वायु निकालने वाला पंप प्रत्येक बार बेलन के शेष हवा को एक बटे चार भाग को निकाल देता है। यानी कि क्या कहना चाहता है, देखो ये कहना चाहता है कि सिलेंडर है, ठीक है ना, बेलन है, उसके अंदर हवा भरी हुई है, भाई उपस्थित मात्रा में कुछ हवा भरी हुई है। अब उसके अंदर से हवा को निकाला जा रहा है पंप से, और पंप से जब उसमें से हवा निकालते हैं ना तो उसके अंदर जितनी भी हवा है उसका एक बटे चार हिस्सा बाहर आ जाएगा, एक बटे चार हिस्सा पंप निकाल के बाहर आ जाएगा। तो अब चेक करना है क्या ये एपी है, क्या ये समांतर श्रेणी है। तो चलो हम मान लेते हैं, माना बेलन का आयतन कुछ भी मान सकते हो, कोई भी संख्या मान सकते हो। मैं ऐसी संख्या लूंगा जो आसानी से कट जाए, ठीक है ना। हम क्यों ज़्यादा कैलकुलेशन कर रहे हैं, आसान वाली चीज़ देखेंगे। तो आसान वाले में माना है आयतन मैंने चौंसठ ले लिया, क्योंकि एक बटे चार बाहर निकाल रहे हैं तो चार से कट जाना चाहिए, वैसा कुछ है। चलो ठीक है, अगर उसका आयतन चार है तो पहले में क्या होगा, पहले तो चौंसठ ही होगा, अगली बार उसमें से उसका एक बटे चार हिस्सा बाहर निकाल लिया गया, यानी पहले तो चौंसठ था, उसमें से माइनस कर दिया गया है चौंसठ का एक बटे चार हिस्सा।
ठीक है, इसमें क्या हो रहा है, एक बटे चार हिस्सा बाहर निकाला गया है, एक बटे चार हिस्सा, तो इसका एक बटे चार हिस्सा इसमें से बाहर निकाला है, तो एक बटे चार ऐसे ही तो निकालेंगे। इसको अगर मैं काटता हूँ तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा चार कम चार, चार छः चौबीस, सोलह, इसमें से माइनस होते ही ये आ रहा है हमारे पास अड़तालीस आ रहा है। यानी जैसे ही मैंने इसमें से एक बटे चार हिस्सा हवा निकाला तो अब इसमें अंदर, इसके अंदर बचा है अड़तालीस बचा है, और ये कुछ होता है सेंटीमीटर क्यूब में होता है, भाई कोई भी आयतन जो होता है क्यूब में ही होता है, ठीक है। पहले चौंसठ था, अब अड़तालीस बचा। अब नेक्स्ट टाइम फिर से वो निकालेगा हवा, अब हवा निकाला कितना, तो वही चीज़ एक बटे चार हिस्सा निकालेगा। तो भाई अब तो अड़तालीस बचा है, अब इसमें से अड़तालीस जो बचा था उसके अंदर उसी का एक बटे चार निकालेगा ना, तो यहाँ एक बटे चार हिस्सा निकाला गया। तो फिर इसको काटा तो चार एकम चार, चार दूनी आठ, मतलब ये आ रहा है छत्तीस, यानी अगला पद जो आया है वो कितना आया है, छत्तीस आया है, ठीक है। अब यही देख लो, अब आगे का मैं चेक ही क्यों करूं, पहले दो का ही देख लो क्या इसका अंतर समान आ रहा है, क्योंकि हमें पता है जैसे ही अंतर समान हुआ, अंतर समान होगा तो वो एपी है, नहीं हुआ तो वहीं उसको मना करो भाई नहीं है एपी, ठीक है। तो यहाँ हम देखते हैं भाई इसमें अंतर कितना है तो सोलह का, इसमें अंतर कितना है तो बारह का, तो क्या अंतर समान हुआ, तो भाई नहीं हुआ। अब जब अंतर ही समान नहीं तो एपी नहीं, तो हम कहेंगे भाई ये क्वेश्चन में जो श्रेणी बन रही है वो श्रेणी समांतर श्रेणी नहीं है, ठीक है। श्रेणी तो है लेकिन समांतर श्रेणी नहीं है, क्योंकि श्रेणी बहुत सारे होते हैं, समांतर तो हमें चाहिए। समांतर क्या होता है, जिसका अंतर समान है वो समांतर श्रेणी, और हमारा चैप्टर वही है समांतर श्रेणी। तो फिलहाल ये तो नहीं है समांतर श्रेणी, क्यों, क्योंकि इसका अंतर समान नहीं है, तो हमने कर दिया इसे रिजेक्ट, सीधे मना करो भाई नहीं अंतर समांतर श्रेणी, बात खत्म। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन की बात करें तो इसमें देखो उसका मैंने कौन सा पार्ट, सेकंड पार्ट लिया था और चौथा पार्ट लिया है मेनली। इसमें खाते में प्रत्येक वर्ष की का मिश्रधन जबकि दस हजार रुपये की राशि आठ परसेंट वार्षिक दर से चक्रवृद्धि ब्याज पर जमा की जाती है। मतलब क्या है कि भाई इसने कहा है आठ परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज से क्या हो रहा है, ये बढ़ता जा रहा है खाते में, खाते में हज़ार रुपये जमा किए, हज़ार है दस हज़ार है, दस हज़ार रुपये जमा किए हैं, और हर महीने, हर महीने ना वार्षिक है सॉरी, हर वर्ष क्या होता है आठ परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज से बढ़ता जाता है। अब चक्रवृद्धि ब्याज क्या होता है, तो भाई चक्रवृद्धि ब्याज का मतलब होता है जो ब्याज पे भी ब्याज लग जाए उसे चक्रवृद्धि ब्याज कहते हैं। कैसे लगेगा, हम लगाते हैं। तो पहला क्या है, ये हज़ार रुपये है, ठीक है, दस हज़ार है सॉरी। इसमें क्या है, पहले वर्ष में आठ परसेंट का प्रॉफिट हुआ। अब मुझे बताओ दस हज़ार का आठ परसेंट कितना होता है, <coughs> जैसे होगा, इसको काटा यानी आठ सौ रुपये। अब कहा जा रहा है भाई पहले साल में इसका आठ परसेंट का प्रॉफिट हुआ, कितना हो गया, तो दस हज़ार आठ सौ रुपये हो गया, दस हज़ार आठ सौ रुपये हो गया, क्योंकि उसका आठ सौ रुपये बढ़ गया, आठ परसेंट का प्रॉफिट ही है ना, तो आठ परसेंट उसका निकाला आठ सौ रुपये और वो जुड़ जाएगा पहले में, ऐसे ही होता है। चलो भाई अगले वाले की बात करें तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो इसके फॉर्मूला भी था, फॉर्मूला जैसे तुमने पढ़ा हुआ है छोटी क्लास में कि भाई अमाउंट का फॉर्मूला होता है ए का P one plus R upon में हंड्रेड और इसकी पावर टी, कुछ इस तरह का चलता था, ठीक है। तो ये चीज़ें लगाने की ज़रूरत नहीं है, बहुत लेंथी हो जाएगा, ठीक है, इसको लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, फिलहाल सीधे इसी को देख लो। दस हज़ार है, दस हज़ार आठ सौ, क्योंकि आठ परसेंट डायरेक्ट करो ना, क्यों उसमें झंझट में पालना कि क्यों हम जाएंगे फॉर्मूले के अंदर घुसेंगे। यहाँ पर इसने कहा आठ परसेंट है, आठ परसेंट निकाला और जोड़ दिया इसमें, ठीक है। अब अगली बार फिर से जो अमाउंट है इसके पास, जो इसके पास पैसा बचा है, अब इस पर आठ परसेंट फिर से ब्याज लग जाएगा, लगेगा आठ परसेंट ब्याज। तो अब अगर मैं कहूँ इस पर ब्याज लगेगा तो कितना लगेगा, दस हज़ार आठ सौ है, इसका आठ परसेंट निकालूँ मैं तो कितना आएगा, तो दो जीरो से दो जीरो कट गया और ये आ गया है आठ सौ चौंसठ रुपये आ गया, ठीक है। अब की बार कितना जुड़ा है तो आठ सौ चौंसठ रुपये, आठ आठ सोलह मतलब कि ये हो गया, ठीक है। इसमें अगर आठ सौ चौंसठ जोड़े तो फिर कितना आएगा, ये आएगा ग्यारह हज़ार छः सौ चौंसठ आएगा, ये चीज़ आ जाएगा। अब देखो आगे मैं जाऊंगा ही नहीं, पहले यही चेक कर लूँगा कि भाई ये एपी है कि नहीं, समांतर श्रेणी है कि नहीं। तो हमें खुद दिखा इसका अंतर आ रहा है आठ सौ, <coughs> इसका अंतर आ रहा है आठ सौ चौंसठ, तो क्या ये समांतर श्रेणी होगा? भाई बिल्कुल नहीं होगा। क्यों होगा? नहीं होगा ये। तो यहाँ पर ये समांतर श्रेणी नहीं है, ठीक है। <coughs> तो ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि आप चेक करें कि समांतर श्रेणी है कि नहीं है, ठीक है। तो ये आपको आई थिंक समझ में आ गया होगा, तो आप इसको नोट कर सकते हैं। और आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। <coughs> अब आते हैं प्रश्नावली में पाँच पॉइंट एक का एक दूसरा क्वेश्चन है। दूसरे में जो पहला वाला पार्ट दे रखा है, इसने क्या कहा है, प्रथम चार <coughs> प्रथम चार पद लिखिए, मतलब इसके पहले चार पद लिखने हैं। अब चार पद की बात करें तो कैसे निकलेंगे, तो वो इसमें बताऊं कि और क्या है, जबकि प्रथम पद ए है और सार्वंतर डी है, ये लिखा हुआ है भाई, ए है और डी है, इतना दे रखा है। अब मैं बात करूं प्रथम चार पद, मतलब ए वन कहेंगे तो ए वन तो ए ही होता है, ए टू कहेंगे तो ये क्या होता है, ए प्लस डी होता है, ए तीन कहेंगे तो ये होता है ए प्लस तीन डी होता है, ए चार कहेंगे तो ये क्या आएगा, ए प्लस, अरे ए तीन डी नहीं होता, ए कम होता है, ठीक है। ए चार कहेंगे तो ए प्लस तीन डी आएगा। भाई पहले चार पद कहे थे ना, चारों निकाल लेते हैं। अब इसमें देखते हैं ए कितना है, दस, यानी पहला पद आया दस। दूसरे पद में क्या है, दस में डी जुड़ जाएगा, यानी दस प्लस में दस यानी बीस हो जाएगा। इसकी बात करें तो ये दस है ए और डी टू डी, मतलब दो गुने में दस, यानी ये तीस आ गया। इसके बाद दस, दो गुने में दो नहीं आपकी तीन है, तीन गुने में दस यानी चालीस आ गया। यानी यहाँ हम कह सकते हैं कि जो ये श्रेणी बन गई है, मतलब श्रेणी जो बन गई इसमें जो पद आ रहे हैं, तो पहला पद दस है, दूसरा पद बीस है, तीसरा पद तीस है, चौथा पद चालीस है, और इसी तरह से बढ़ता जा रहा है। ठीक है, इसी तरह से बढ़ता जा रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि भाई इसके पहले चार पद निकल निकल गए, उसकी श्रेणी भी निकल गई। ठीक है, तो आप इसको नोट कर सकते हो। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगले में दे रखा है भाई ए चार है और डी कितना है, माइनस तीन है। तो इसको हम क्या करते हैं, ज़्यादा लेंथ ही ना हो, जादू, चलो ठीक है। अब यहाँ हम देख पा रहे हैं ए कितना है, चार है, और डी कितना है, माइनस तीन है। तो पहला पद तो चार ही आएगा। दूसरे पद की बात करें तो चार माइनस में तीन आएगा, तो ये कितना आ गया एक। तीसरे पद की बात करें तो चार और माइनस में तीन गुने में दो, क्योंकि डी के साथ तो दो भी है ना, तो ये कर दिया। तो तीन दूनी छः, चार में से छः गया, कितना बचा, चार में से छः गया माइनस दो। ठीक है, इसकी बात करें तो ये चार है और माइनस में तीन गुने में तीन आ जाएगा। भाई तीन है भी और डी भी तीन है, तो तीन तिया नौ हो जाएगा। चार में से नौ गया, अब चार में से नौ गया तो कितना बचेगा, पाँच बचेगा। ठीक है, यानी अब जो हमें श्रेणी मिली है वो क्या मिली है, तो वो श्रेणी मिल गई चार एक दो, दो नहीं है माइनस दो है, माइनस दो और माइनस पाँच, इस तरह से श्रेणी मिल गई है। और इसके पहले चार पद आपके सामने हैं। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, पहले चार पद आपके सामने हो गए, तो ये आ गया आपका सॉल्यूशन। ठीक है भाई, इसको नोट कर सकते हैं। उसके बाद आते हैं हम सेकंड नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब आते हैं उदाहरण नंबर चार पे सीधे। पाँच पॉइंट एक के कुछ क्वेश्चन ये खत्म हो गए, उससे रिलेटेड ही सारे क्वेश्चन थे। ठीक है ना, प्रैक्टिस तो आपको सारी करनी है, अगर आपने सारी कर ली है तो ये जस्ट आपका रिवीजन के लिए, रिवीजन में ये चीज़ कर लोगे तो सारी चीज़ें माइंड में सेटअप हो जाएगी। ठीक है ना, स्टार्टअप इससे नहीं करना, पहले आपने आपको मेरी पुरानी वीडियोज़ भी देखनी है। अगर आपकी थ्योरी सारी कंप्लीट हो गई, सारा आपने कर लिया है, उसके बाद ये One Shot Revision है जो कि कहते हैं ना बिल्कुल मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं, तो वो जो उसका निचोड़ है वो लेके आए हैं, तो ये चीज़ क्वेश्चन करोगे तो पूरा चैप्टर रिवाइज हो जाएगा, खत्म, कुछ जरूरत नहीं पड़ेगी फिर। ठीक है, चलो यहाँ पर हम देखते हैं उदाहरण नंबर चार पे। चार क्या कहते हैं भाई, इक्कीस अठारह पंद्रह इस तरह से समांतर श्रेणी चल रही है और घटते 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 माइनस इक्यासी है। तो ये पूछा है कौन सा पद है जो माइनस इक्यासी है, ठीक, कौन सा पद माइनस इक्यासी है। तो यहाँ पे हम क्या देख पा रहे हैं, तो भाई हमें श्रेणी दिख रही है इक्कीस अट्ठारह पंद्रह और ये बढ़ते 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 माइनस इक्यासी, यानी यहाँ से हम देख रहे हैं पहला पद कितना है तो इक्कीस है, सार्वंतर की बात करें तो कितना होगा, तो वो कैसे निकलता है, दूसरे पद में से पहले पद को घटाया जाता है, यानी 18 में से मैंने 21 घटाया तो ये आ रहा है माइनस तीन। भाई सार्वंतर कितना हो रहा है माइनस तीन, यानी हमें दिख रहा है तीन तीन तो घटता ही जा रहा है, अब तीन घट रहा है तो माइनस तीन ही तो होगा, तो सार्वंतर माइनस तीन हो गया। ये क्या है, ये हमें पता है ये अंतिम पद है या एनवा पद है, तो इसको कह सकते हैं ए एन आ गया माइनस इक्यासी। चलो भाई ठीक है, ए एन माइनस इक्यासी आ गया। अब हमें निकालना है कौन सा पद, जैसे मतलब बोला ना कौन सा पद, जहां तुम्हें ये दिख जाए कौन सा पद, यानी वो एन ढूंढ रहा है। क्या ढूंढ रहा है, एन को ढूंढ रहा है वो, ठीक है। कौन सा पद, क्योंकि एन क्या है, पदों की संख्या होती है, तो एन इसको निकालना है। चलो भाई, अब हमें मालूम है ए एन इक्यासी दे रखा है, तो क्या मैं ऐसा लिख सकता हूँ ए एन के बराबर में ए प्लस में एन माइनस एक गुने में डी बराबर में इक्यासी माइनस का ये आएगा। ए का मान देखें कितना है, तो इक्कीस है, तो चलो भाई इक्कीस लिखा हमने, प्लस में एन माइनस एक मतलब एन तो हमें निकालना था, डी कितना है हमारे पास, तो डी हमें माइनस तीन दे रखा है, ठीक है। इसको अंदर गुना करेंगे तो इक्कीस माइनस तीन को गुना करते हैं माइनस तीन एन, और माइनस को एक से करेंगे तो प्लस तीन बराबर में इक्यासी माइनस का, ठीक है, ये चीज़ आ गया। अब यहाँ से हम देख सकते हैं तीन एन को उठा के दूसरी तरफ ले जाते हैं, तो यहाँ तीन एन आ जाएगा। इक्कीस और तीन चौबीस है, और इक्यासी उठ के इधर आएगा तो प्लस हो जाएगा, यानी चौबीस प्लस में इक्यासी आएगा। इसको जोड़ा तो कितना हो जाएगा, आठ दो दस एक सौ पाँच बराबर में तीन एन है। और इसमें हम देख सकते हैं ये तीन जो है इसको उठा के नीचे भी लिखा जा सकता है। इसको जब काटेंगे तो कितना आ रहा है, तीन तीन नौ, तीन पच्चीस पंद्रह, मतलब पैंतीस आ रहा है, यानी एन का मान आ रहा है पैंतीस। यानी हम कह सकते हैं कि इस पदों में, इस श्रेणी में पैंतीसवां पद जो है वो माइनस इक्यासी है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या है, साथ ही क्या इस एपी का कोई पद शून्य हो सकता है, तो पहले तो आप इसको नोट कर लो, उसके बाद देखेंगे भाई शून्य हो सकता है कि नहीं हो सकता, उसको भी चेक करेंगे, ठीक है। चलो भाई, हम्म, अब इसने कहा है कौन, क्या इसका कोई पद शून्य हो सकता है। शून्य मतलब अब हमें दे रखा है इस अकॉर्डिंग, सेकंड पार्ट के अकॉर्डिंग ए एन दे रखा है शून्य, जीरो दे रखा है। अब इस अकॉर्डिंग क्या होगा, ए प्लस में एन माइनस में एक गुने में डी बराबर में शून्य आएगा। ए कितना है हमारे पास, तो इक्कीस, एन नहीं पता वही निकालना है हमें, और डी कितना है तो डी हमें दे रखा है माइनस तीन बराबर में शून्य। इसको अंदर गुना करेंगे जैसे ही माइनस तीन एन आएगा और प्लस तीन आएगा और बराबर में शून्य है। इस तीन को एन को उठा के उस साइड लेके चले जाएंगे और ये आया चौबीस, और यहाँ से कहेंगे एन का मान कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा। एन का मान हो गया आठ, ठीक है। तो यहाँ हम देख पा रहे हैं भाई एन का मान तो आठ आ गया। अब बोलोगे सर एन का मान कुछ तो आना ही था, कैसे हम देखते हैं कि भाई ये श्रेणी में हो शून्य होगा कि नहीं होगा। अब शून्य रखोगे इक्वेशन बनेगी, एन का मान कुछ तो आएगा ही, ठीक है। तो कैसे कह सकते हैं पद में आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो आपको बता दूं कि अगर एन का मान दशमलव में आ जाए, पॉइंट में आ जाए, ठीक है, या नेगेटिव में आ जाए, तब वह संख्या एन का मान क्या कह रहा हूं मैं, नेगेटिव में होता है या फिर पॉइंट में होता है, तब वह संख्या जो शून्य संख्या है वो एपी में नहीं आएगी, श्रेणी में नहीं होगा, ठीक है ना। ये चीज़ याद रखना। यानी एन का मान क्या होना चाहिए, एन का मान होना चाहिए तुम्हारा प्राकृतिक संख्या होना चाहिए, ठीक है ना। प्राकृतिक संख्या मतलब आपका हो सकता है एक, दो, तीन, चार, इस तरह से चीज़, मतलब इस तरीके की संख्या होगी, ठीक है, ना पॉइंट में ना नेगेटिव में, ये चीज़ याद रखना। तो फिलहाल हमारा एन का मान आ गया है आठ, यानी सब कुछ ठीक है, एवरीथिंग इज ओके, ठीक है, सब ठीक है। तो इसका मतलब हम कह सकते हैं कि ये शून्य जो होता है उसके पद में आएगा, बिल्कुल आएगा। चलो भाई ठीक है, तो वही सकारण उत्तर दीजिए। तो सकारण उत्तर हमने दे दिया है कि एन का मान आठ आ गया है, जो कि एक दो तीन चार की तरह ही चल रहा है, मतलब प्राकृतिक संख्या में ही जा रहा है, इसलिए क्या हो जाएगा, ये एपी में आएगा, ठीक है। चलो भैया इसको नोट कर सकते हो आप। उसके बाद आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला है हमारे पास उदाहरण नंबर आठ। ये क्या कहते हैं कि भाई दस सात छः घटते घटते माइनस चौंसठ बासठ तक जा, जा रखा है, का अंतिम पद से ग्यारहवां पद याद कीजिए, मतलब पीछे से ग्यारहवां पद निकालना है, ठीक है। अब पीछे से ग्यारहवां पद की बात करें तो क्या हो रहा है, तो देखो पीछे से अभी कह रहे हो दस सात चार और बढ़ते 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 माइनस बासठ। यहाँ पे हम कह सकते हैं पहला पद कितना आ रहा है, तो दस है। डी की बात करें तो अंतर होता है, तो सात में से दस गया, सात में से दस गया तो आ रहा है माइनस तीन। चलो भाई ठीक है, सात में दस गया माइनस तीन आ गया, ए पहला पद दस आ गया, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ ए एन। ए एन मतलब जो होता है अंतिम पद होता है, एनवा पद होता है, या फिर अंतिम पद को हम एल भी कह सकते हैं, ठीक है। जो लास्ट टर्म होती है, अंतिम पद होता है उसे एल भी कह सकते हैं। तो ये एल कितना आ रहा है हमारे पास, एल आ रहा है माइनस बासठ। अब मैं आपको बताऊं, अगर पीछे से संख्या निकालनी है, कभी भी कभी भी याद रखना, पीछे से संख्या निकालनी है तो उस कंडीशन में क्या होगा तुम्हारे पास, तो उसमें हम निकाल सकते हैं हम्म ए एन जो होगा। अब देखो क्या चीज़ पीछे से जब निकाल रहे हैं, जब ए एन इस तरह की कंडीशन हो रही है तो ए एन क्या होता है, ए एन होता है एनवा पद, ठीक है। ये जरूरी नहीं कि लास्ट टर्म होगा, एन का मान अगर एक होता है तो पहला भी हो जाएगा, एन का मान दस होगा तो बीच में होगा, एन का नाम जो ये हो रहा है वो आएगा तो वो अंतिम पद हो जाएगा। तो हम क्या करते हैं, इस ए एन को यहाँ से हटाते हैं, ठीक है।
इस एन को हटाते हैं, हम सिर्फ एल लिख लेते हैं। एल क्या हो गया हमारे पास, यहाँ पे अंतिम पद हो गया, और ए एन क्या होता है, एनवा पद होता है। तो फिलहाल हम निकाल रहे हैं कौन सा, अंतिम से ग्यारहवां पद, मतलब पीछे से ग्यारहवां पद, मतलब कोई से पद तो होगा ना, तो वो हम निकाल लेते हैं, ए एन निकाल लेते हैं, ठीक है। ए एन वो भी कहाँ से निकाल रहे हैं, अंतिम से, अंतिम से निकाल रहे हैं, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, ए एन का अंतिम से का फॉर्मूला क्या होता है, तो ये होता है आपका एल माइनस में एन माइनस एक गुने में डी, ठीक है ना, ये हो रहा है आपका फॉर्मूला। अब यहाँ पर आप देख पा रहे हो क्या चीज, एल कितना है तो माइनस बासठ, माइनस का माइनस हो गया, एन क्या है हमारे पास, ग्यारहवां पद निकालना है तो ग्यारह आ जाएगा, माइनस एक गुने में डी, डी कितना है माइनस तीन, तो माइनस तीन लिख लिया, ठीक है। अगर यहाँ पर आ रहा है माइनस बासठ, अब यहाँ पर आ रहा है दस, माइनस दस को तीन से गुना करेंगे माइनस तीन से तो ये जाएगा प्लस तीस हो जाएगा, और यहाँ पर हम इसको लिख सकते हैं माइनस बत्तीस, यानी हम कह सकते हैं पीछे से ग्यारहवां पद जो होगा वो माइनस बत्तीस होगा। अब बोलोगे सर ये नया फॉर्मूला है, याद कैसे करें, तो बेटा देखो, या फिर आप ऐसे कर लो, या फिर एक और तरीका अपने पास, अब इस सीरीज को उल्टा लिख लो ना, अगर सीरीज को उल्टा लिख लोगे, श्रेणी को उल्टा लिख लोगे तो कैसे होगा भाई, तीन तीन घट रहा है, मतलब पीछे से लिखोगे तो क्या होगा, माइनस बासठ और तीन इसमें से बढ़ेगा तो बढ़ के माइनस उनसठ आ जाएगा, ठीक है, और फिर माइनस में छप्पन आ जाएगा, इस तरह से चलता जाएगा और घटते घटते यहाँ पर दस आ जाएगा। अगर इसी श्रेणी को उल्टा लिख देते हो तो कुछ ऐसा आएगा भाई, पीछे से निकालने का तो हम उल्टा लिख देंगे, ऐसे ही आएगा। अब उसके अकॉर्डिंग ये क्या आ रहा है, ये पहला पद आ रहा है आपके पास, तो देखो मैं इसको अलग से करके दिखाता हूँ। इसके अकॉर्डिंग ये हमारा पहला पद है, तो हम क्या करेंगे, ए एन ए ग्यारह निकालना है, तो ये होता है ए प्लस में दस डी होता है, होता है कि नहीं होता, यही होता है भाई, ए ग्यारह निकालना ए प्लस दस डी होता है। अब देखेंगे ए कितना है, माइनस बासठ, माइनस बासठ प्लस में दस गुने में डी कितना आ रहा है, तो डी देख रहे हो तीन तीन बढ़ रहा है, मतलब तीन आ रहा है। तो क्या आपको दिख रहा है ये माइनस बासठ प्लस में तीस, क्या यही चीज़ लिखा है, माइनस बासठ प्लस में तीस सेम लिखा है, यहाँ भी लिखा है माइनस बासठ प्लस में तीस। तो आपको जैसा सुटेबल लगे वैसा करो, इसको उल्टा करके लिख लो, या फिर ये चीज़ याद रख लो कि एल माइनस में हो जाता है बस ये, जैसे A plus N minus one one गुने में डी होता है, तो अगर अंतिम से निकालेगा तो एल माइनस में N minus one two D होगा, ठीक है ना। तो या फिर ऐसे कर लो, या फिर इसको उल्टा लिख के सॉल्व कर लो, तो तब भी आंसर आपका माइनस बत्तीस ही आएगा। तो आप जैसे मर्जी तरीके से कर लो, कोई दिक्कत नहीं, बस क्वेश्चन सही होना चाहिए, प्रैक्टिस करो, क्वेश्चन सारे सही होंगे, ठीक है। चलो भाई इसको कर देता हूँ इरेज और आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके, फिर इस क्वेश्चन को देखते हैं भाई, ये क्वेश्चन में क्या है। तो क्वेश्चन हमारे पास है भाई, एक हज़ार रुपये की धनराशि आठ परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज पर निवेश किया जाता है, मतलब एक हज़ार रुपये इसने निवेश कर दिए हैं, किस हिसाब से, तो आठ परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज, ये चीज़ पे गौर करना, साधारण ब्याज की बात कर रहे हैं। चलो भाई ठीक है, प्रत्येक वर्ष के अंत में ब्याज का परिकलित किया कीजिए। मतलब क्या कह रहे हैं कि भाई जब आ, कोई भी वर्ष जो है वो खत्म होता है तब ब्याज मिलेगा, ये कहना चाह रहे हैं। क्या ये ब्याज एक एपी बनाती है? तो यानी जो ब्याज मिलता जा रहा है क्या वो एपी बन रही है, उसको देखना है। उसके बाद है यदि ऐसा है तो इस तथ्य का प्रयोग करते हुए 30 वर्ष के अंत में ब्याज परिकलन कीजिए। यानी अगर वो एपी है तो आपको बताना है क्या वो 30 वर्ष बाद, 30 वर्ष बाद कितना ब्याज होगा, वो पूछ रहा है। चलो भाई इसमें देख लेते हैं। जैसे कि शुरू में दे रखा है एक हज़ार रुपये उसने निवेश किया है, इसका आठ परसेंट जो है वो साधारण ब्याज है। देखो मैंने पिछला क्वेश्चन एक करा था, हमने कौन सा हमने किया था, चक्रवृद्धि ब्याज के बारे में किया था, और अब आया है साधारण ब्याज। चक्रवृद्धि ब्याज में क्या होता था कि भाई जो ब्याज मिलता था उस पर दोबारा से ब्याज मिलता था, लेकिन साधारण ब्याज में ऐसा नहीं होता। इसमें होता है कि साधारण ब्याज में हम कह सकते हैं जो हमारा शुरू में था, शुरू में जो पैसा था उसी पर ब्याज जो पहली बार मिला था वही ब्याज हर साल मिलेगा। यानी फिलहाल इसमें क्या है कि दस हजार का आठ परसेंट कितना होगा, तो ये होगा ये भाई दस हजार को आठ बटे सौ से गुना कर दो, इससे ये कट गया और बचा अस्सी रुपये, यानी अस्सी रुपये कह सकते हैं ब्याज मिल रहा है। ठीक है, तो पहले वर्ष उसे अस्सी रुपये मिला, <coughs> अगले वर्ष फिर से अस्सी रुपये मिल गया, भाई अगले वर्ष फिर से अस्सी रुपये मिलेगा, तो अगले वर्ष कितना हो गया, एक सौ साठ रुपये हो गया, फिर उसके अगले वर्ष कितना हो गया, दो सौ चालीस हो गया। इसी तरह से ये बढ़ता जाएगा। अब यहाँ हम कह सकते हैं इसका अंतर क्या आ रहा है, तो अंतर देखो कितना आ रहा है, अस्सी रुपये आ रहा है। अंतर कितना आ रहा है, अस्सी रुपये आ रहा है, यानी अंतर समान, और जब अंतर समान तो वो एपी होगा। ठीक है, तब वो समांतर श्रेणी होगा, क्योंकि अंतर समान है तो समांतर हो गया, तो समांतर श्रेणी। चलो भाई, तो यहां से हमने सिद्ध कर दिया कि जो ब्याज था एपी का वो समांतर श्रेणी में है। ठीक है, तो पहली चीजें होगी, तो यहां हम लिख देंगे कि हाँ ब्याज एपी में है। ठीक है ना, जो हमारा ब्याज आया है वो एपी में है। ठीक है, इतनी बात यहां तक की खत्म हो गई। उसके बाद बोला यदि ऐसा है तो भाई है, इस तथ्य का प्रयोग करते हुए 30 वर्ष के अंत में ब्याज का परिकलन कीजिए। अगर ऐसा है तो 30 वर्ष बाद कितना ब्याज मिलेगा उसका परिकलन करना है। चलो भाई आप इतना नोट कर लीजिए, उसके बाद मैं नेक्स्ट चीजें बताता हूँ यहाँ पे। ठीक है, अब देखो यहाँ पर हम देखते हैं क्या क्या चीजें हैं। तो हम देख पा रहे हैं ए का मान कितना है, अस्सी है, डी का मान कितना है, तो भाई जिसको जो इसका अंतर है वही डी होगा, तो अंतर कितना आ रहा है, तो अंतर आ रहा है अस्सी का। चलो भाई ठीक है, अब इसने कहा है तीस वर्ष में, तीस वर्ष का मतलब ए तीस की बात कर रहे हैं, तो तीस वर्ष में कितना होगा यहाँ पे, तो तीस वर्ष में कह सकते हैं ए प्लस में उनतीस डी होगा, और हमें मालूम है ए कितना है, तो ए है अस्सी रुपये।
और उनतीस है, और डी कितना है, ये भी अस्सी है। ठीक है भाई, इसको जब गुना करेंगे तो कितना होगा, तो इसको हम गुना करेंगे तो ये आ गया है उनतीस को आठ से गुना करेंगे तो ये आ जाएगा आठ चौक बत्तीस, आठ तीन चौबीस, अस्सी प्लस में तेईस सौ बीस। भाई इसको गुना करेंगे इतना आएगा, और इसको जोड़ते के साथ ही आ गया चौबीस सौ रुपये। यानी हम कह सकते हैं भाई, हम कह सकते हैं चौबीस सौ रुपये इसका ब्याज है कब, तीस वर्ष में। ठीक है, तो ये आप नोट कर सकते हो, यहाँ पर चौबीस सौ रुपये आ गया इसका आंसर। और पहले हमने सिद्ध भी कर दिया ये एपी है, दूसरा सिद्ध कर दिया, दूसरा हमने निकाल दिया कि भाई तीस वर्ष में कितना ब्याज मिला है, तो वो चौबीस सौ रुपये मिला है। ठीक है, चलो भाई अब आते हैं इसके बाद फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो भाई यहाँ पर मैं बस इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कहते हैं ना, इसको करते ही समझ लो चैप्टर बिल्कुल फिनिश है, चैप्टर फुल्ली रिवाइज हो जाएगा आपका। ठीक है, fully revise exam point of view से बिल्कुल चल रहा है, ठीक है ना, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के हिसाब से। चलो अब प्रश्नावली पाँच पॉइंट दो में सातवां क्वेश्चन जो है, ठीक है, सातवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, उस एपी का इकतीसवां पद ज्ञात कीजिए जिसका ग्यारहवां पद अड़तीस और सोलहवां पद तिहत्तर है। अब इस क्वेश्चन में कह रखा है, क्या कह रखा है, हल करते हैं तो इसने कहा है इकतीसवां पद तो निकालना है और दे रखा है ग्यारहवां पद अड़तीस है और सोलहवां पद जो है वो दे रखा है तिहत्तर। ये चीज किसमें है, ये दिया है में है, इसको शुरू में हम लिख देते हैं दिया है, क्या क्या चीज दे रखा है, ठीक है, ये दे रखा है। अब इसके हल की बात करें तो हल में क्या आ जाएगा, हल में कह सकते हैं ए ग्यारह को हम लिख सकते हैं ए प्लस में दस डी, ये लिखा जाता है, और ये है अड़तीस। ठीक है, चलो भाई ए सोलह की बात करें, ए प्लस में पंद्रह डी बराबर में तिहत्तर आ गया। ठीक है, चलो भाई अब इसमें क्या करते हैं, इसमें हम इसमें निकाल लेते हैं भाई कितना आ रहा है। देखो इसमें हम क्या करेंगे, एक ऊपर वाले समीकरण में से नीचे वाले समीकरण को घटा देंगे, और घटाते ही क्या हो रहा है, ए में से ए कट गया, दस में से पंद्रह गया, पाँच डी माइनस का, क्योंकि नीचे वाला बड़ा था, ठीक है, ये माइनस जाता है, माइनस जाता है, नीचे वाला बड़ा था, दस में से पंद्रह गया, पाँच बचा माइनस का, अड़तीस में से तिहत्तर गया, तो इसको कर सकते हैं चार तीन सात पैंतालीस आ रहा है, पैंतीस आ रहा है मतलब, ठीक है ना, चार तीन सात, हाँ पैंतीस आ रहा है, माइनस का पैंतीस आ गया। और यहाँ से हम डी की बात करें तो कितना आ रहा है, पैंतीस बटे में पाँच आ रहा है, माइनस से माइनस कट गया था, पाँच सत्ते पैंतीस, और हम यहाँ से निकाल पा रहे हैं कि डी का मान आ गया है सात। निकालना क्या था, इकतीसवां पद, उसके लिए क्या करना चाहिए हमें, इकतीसवें पद के लिए हमें ए प्लस तीस डी चाहिए, यानी ए का मान भी पता होना चाहिए। तो ए को हम उठा के, डी को उठा के हम इसमें रख देते हैं समीकरण एक में, ठीक है। तो यहाँ पर इसको समीकरण एक रखा था, इसको दो रखा था, तो यहाँ पर बोलेंगे डी का मान समीकरण एक में रखने पर, ठीक है, d का मान समीकरण एक में रखने पर क्या होगा, तो d का मान सात है, उसको उठा के यहाँ रख देंगे। अब यहाँ रखते के साथ क्या हो जाएगा, a प्लस में दस गुने में सात बराबर में अड़तीस है, ठीक है, a प्लस में दस गुने में सात बराबर में अड़तीस, तो ये आ गया सत्तर, यानी a का मान कितना आ रहा है, तो इस सत्तर को उठा के उधर ले जाएंगे तो सत्तर क्या हो जाएगा, अड़तीस माइनस में सत्तर होगा, और इसको करेंगे तो चार तीन सात बत्तीस आ गया माइनस का, यानी यहाँ से हम कह पा रहे हैं कि ए का मान कितना आ गया, माइनस बत्तीस आ गया। तो भाई ए का मान माइनस माइनस बत्तीस आ गया, डी का मान सात आ गया, और हमें निकालना है क्या, इकतीसवां पद निकालना है। तो यहाँ से हम कह सकते हैं ए इकतीस अगर निकालना चाहें तो होगा ए प्लस में तीस डी, और ए का मान कितना है, तो ए का मान है माइनस बत्तीस, तो माइनस बत्तीस लिखा, और डी का मान कितना है, तो तीस गुने में डी, और डी हमारा था सात, सात हमने यहाँ लिख दिया। तो ये कितना हो गया, सात तिया इक्कीस, छः तिया अट्ठारह, यानी माइनस बत्तीस प्लस में दो सौ दस और छः तिया अट्ठारह मतलब कि वन सेवेंटी एट ये आ रहा है। ये आपका आ गया ए इकतीस, एक सौ अठहत्तर आपका आ गया ए इकतीस, तो ये इसका आंसर आ गया। ठीक है, तो हमने क्या क्या किया, पहले क्वेश्चन में जो दिया हुआ था उसको लिखा, ठीक है, उसके बाद ए ग्यारह दे रखा उसको हमने खोल के लिख दिया, ए सोलह दे रखा उसको खोल के लिख के हमने इन दोनों समीकरण को हल किया, और हल करने पर हमें डी का मान आ गया हमारे पास और ए का मान आ गया, ए और डी दोनों का मान आ गया, और दोनों का मान आने पर हमने उसको ए इकतीस में रखा और रखते हमने हमने आंसर प्राप्त कर लिया। ठीक है, तो हमें आंसर आ गया। चलो भाई इसको आप नोट कर सकते हो और उसके बाद हम आते हैं फिर इसके अगले क्वेश्चन में। अगले क्वेश्चन की बात करें तो इसमें दे रखा है एक एपी में पचास पद है। चलो भाई एक एपी है उसमें पचास पद है टोटल, जिसका तीसरा पद बारह है और अंतिम पद एक सौ छह है। अब देखो क्वेश्चन में क्या है, ये दे रखा है तीसरा पद बारह है, यानी हम कह सकते हैं ए प्लस दो डी बराबर में बारह हो गया, ये पहला समीकरण हो गया। ठीक है, उसके बाद कहा है अंतिम पद एक सौ छह है, टोटल पद कितने थे उसमें, तो टोटल पद उसमें पचास थे, तो अंतिम पद कौन सा होगा, पचासवा ही होगा। ठीक है, चलो भाई तो ए पचास की बात करते हैं। ए पचास क्या होगा, ए प्लस में उनचास डी और बराबर में है एक सौ छः। ठीक है, ये चीज़ हो गया। ये कितना आ गया, दूसरी समीकरण आ गया। अब दोनों समीकरण को हल करेंगे, ठीक है ना, तो यहाँ पे हम कह सकते हैं समीकरण एक दो के अनुसार ठीक है भाई, तो यहाँ पे हम कह सकते हैं ए प्लस में उनचास डी बराबर में एक सौ छः और ए प्लस में दो डी बराबर में बारह। ए से ए कट गया, उनचास में से दो गया तो सैंतालीस बचा, एक सौ छः में से बारह गया तो ये बचेगा हमारा चौरानवे। ठीक है भाई, चौरानवे बच गया। और यहाँ से हम कह सकते हैं क्या कि भाई सैंतालीस नीचे आ जाएगा, तो डी का मान कितना आ गया, तो डी का मान आ गया चौरानवे बटे बटे में सैंतालीस, और जिसको काटते ही आ रहा है दो, यानी हम कह सकते हैं डी का मान दो आ गया। हमें निकालना क्या था, उनतीसवां पद निकालना है, मतलब ए भी निकालना जरूरी है। तो डी के मान को उठा के किसी में रख देते हैं, समीकरण एक में रख देते हैं, तो हम लिख देंगे भाई डी का मान समीकरण एक में रखने पर, ठीक है, तो समीकरण एक में रखेंगे तो ए प्लस में दो डी, डी कितना है दो, बराबर में बारह आ रहा है, ठीक है ना, ए प्लस में दो डी, डी हमारा दो आ गया तो ठीक है, इसे दो दूनी चार कर सकते हैं इसे, और चार को उठा के दूसरी साइड भेज देंगे। तो यहाँ से हम कह पाएंगे कि बारह में से चार गया तो ए का मान कितना आ गया, तो आठ आ गया। चलो भाई ए का मान आठ आ गया। हमें निकालना क्या था, उनतीसवां पद, उनतीसवां पद ज्ञात करना था। तो यानी हम कह सकते हैं ए उनतीस कितना होगा, ये होगा ए प्लस में अट्ठाईस डी, और ए हमारा है आठ और डी हमारा है दो, लिख देते हैं भाई। तो अट्ठाईस दूनी छप्पन और छप्पन में आठ जोड़ेंगे तो चौंसठ आ जाएगा। तो यहाँ से हम कह सकते हैं ए उनतीस यानी उनतीसवां पद इसका कितना आ रहा है, तो चौंसठ आ रहा है। चलो भाई ये भी ठीक है, इसको आप नोट कर सकते हो। आते हैं फिर इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन हमें देखा है, यदि किसी एपी के तीसरे और नौवें पद क्रमशः चार और माइनस आठ है। देख लीजिए नौवां क्वेश्चन है एनसीईआरटी का अपना, तो इसमें देखा है एपी के तीसरे और नौवें पद क्रम से इतना है। मतलब कहना चाह रहा है क्वेश्चन में कि भाई तीसरा पद क्रमशः का मतलब क्या होता है, तीसरा ये है और नौवां ये है, ठीक है। क्रमशः का मतलब याद रखना लगातार, पहला वाला पहले का होगा, दूसरा वाला दूसरे का होगा। तो इसने कहा है तीसरा पद, तीसरा पद दे रखा है चार, यानी इसको लिखेंगे ए प्लस दो डी बराबर में चार आएगा, ये पहली समीकरण हो गया। और नौवां पद ये दे रखा है माइनस आठ, और इसको कहेंगे ए प्लस आठ डी बराबर में माइनस आठ आएगा, ये दो हो गया, ठीक है। इन दोनों को एक साथ रखते हैं भाई, इन दोनों को जब एक साथ रखोगे तो भाई दोनों कह सकते हैं समीकरण एक तथा दो के अनुसार, तो यहाँ पे हम कह सकते हैं ए प्लस में आठ डी बराबर में माइनस आठ है और दूसरा है ए प्लस दो डी बराबर में चार है। इसको अगर सॉल्व करना चाहे तो ए में से ए कट गया, आठ में से दो गया, छः बचेगा, ठीक है। यहाँ पर नीचे माइनस होगा तो आठ चार, देखो दोनों माइनस के हो गए ना, तो आठ चार बारह यानी माइनस बारह कह सकते हैं। और यहाँ से डी का मान हम निकाल पाएंगे तो डी का मान आ रहा है माइनस बारह बटे में छः, ये आएगा। ये छः को हम उठा के नीचे ले आते हैं, ये आ गया। इसको हम यहाँ से काट देंगे, काटते ही माइनस दो आ रहा है, यानी डी का मान आ गया माइनस दो। चलो भाई बहुत बढ़िया। अब इसका डी का मान माइनस दो आ गया, उसको हम पुट कर देंगे इसके अंदर। पुट करते किसमें पुट करते हैं, समीकरण समीकरण एक में रखने पर, ठीक है। डी का मान जब हमने समीकरण एक में रखा तो ए प्लस में दो और डी का मान है माइनस दो और बराबर में है चार। अब दो दूनी क्या हो जाएगा, माइनस चार, उधर जाके प्लस चार हो जाएगा, यानी हम कह सकते हैं ए का मान कितना आ गया, माइनस चार, उधर जाके प्लस हो जाएगा तो आठ हो जाएगा, ए का मान आठ आ गया। अब क्वेश्चन में क्या कहा था, कौन सा पद शून्य है, कौन सा पद शून्य है, ये वाले क्वेश्चन किए थे हमने, कौन से पद शून्य वाले। तो यहाँ पर भी वही चीज़ है कि कौन सा पद शून्य की बात कर रहे हैं, यानी हम यहाँ पे कहेंगे ए एन बराबर में जीरो रखेंगे और इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा हमारा। यहाँ से हम देख सकते हैं ए का मान आठ आ गया और डी का मान माइनस दो आ गया। चलो इसको कर लेते हैं। यहाँ पे इसमें कह दिया है ए एन, ए एन जो है वो शून्य कर दिया और ए का मान कितना है और डी का मान कितना है वो देख लेते हैं। तो ए का मान हमें दे रखा है आठ और डी का मान है माइनस दो, ए का मान आठ और ये माइनस दो है और ए एन बराबर में जीरो दे रखा है। एन का मान ज्ञात करना भाई कौन सा पद जीरो है, तो उसमें एन निकालते थे, ये चीज़ बात हम डिस्कस कर चुके हैं वैसे। तो इसके अंदर क्या है, ए प्लस में एन माइनस में एक गुने में डी बराबर में जीरो आएगा और ए का मान रखा आठ, एन माइनस एक वैसे ही रखा और डी का मान रखा माइनस दो और बराबर में जीरो है, आठ है, माइनस दो को अंदर गुना करेंगे तो माइनस दो एन और प्लस दो बराबर में जीरो है। इस दो एन को उठा के माइनस वाला उधर लेके जाएंगे तो टू एन ऐसे हो जाएगा और ये आठ दो दस हो जाएगा और यहाँ एन का मान कर देंगे पाँच। भाई एन का मान कितना आ गया पाँच, यानी हम कह सकते हैं इसका पांचवा पद क्या है, शून्य है। यहाँ से निकाल पा रहे हैं कि भाई पांचवा पद, एन का मान पांच मतलब पांचवा पद शून्य है, ठीक है। चलो भाई, यानी हमारा क्वेश्चन क्या बन गया इसमें कि भाई दो तो आपको कंडीशन ये दे रखी कि भाई तीसरा पद है और नौवां पद है, ये दे दिया। उसके बाद बोल दिया भाई कौन सा पद शून्य है, मतलब एन निकालने के लिए कह दिया। और इससे पहले वाले क्वेश्चन में क्या कहा था, ये तो आपने नोट कर लिया होगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसका भी।
उसके बाद हम आते हैं अगले क्वेश्चन पे, लेकिन उससे पहले मैं बता दूं आपको कि भाई इस क्वेश्चन में क्या देखा हमने। इस क्वेश्चन में हमने देखा कि एपी में इसने तीसरा और नौवां पद, मतलब दो पद की कंडीशन दे रखी है और इसमें बोल रहा है कौन सा पद शून्य है, इस तरह का क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। और एक इससे पहले हमने क्वेश्चन देखा था, वो क्या था कि भाई तीसरा पद और पचासवां पद दे रखा था और इससे कहा था उनतीसवां पद निकालने के लिए। मतलब एक कंडीशन आपसे क्वेश्चन पूछा है कि उनतीसवां पद निकालने के लिए, एक कंडीशन पूछा है कि भाई कौन सा पद शून्य होगा। इस तरह के दो क्वेश्चन आपके बन रहे हैं, ठीक है। ये चीज़ें माइंड में रखना बिल्कुल। चलो भाई अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या है, इसने बोला है तीन पाँच सत्ताईस उनतीस एक समांतर श्रेणी दे रखी है और कौन सा पद उससे चौवनवे पद से एक सौ बत्तीस जाता है। अब देखो क्या है, इस देखो पिछली बार दो दो कंडीशन दी थी और हमें ए और डी निकालना पड़ा था। इस बार अच्छी बात है कि ए और डी हम यहीं से निकाल लेंगे। इसकी बात करते हैं हल की। इसमें कह सकते हैं ए का मान कितना आ रहा है इसके अकॉर्डिंग, तो तीन आ रहा है। डी का मान कितना आ रहा है, तो पंद्रह में से तीन गया यानी बारह आ रहा है, यानी कह सकते हैं डी का मान बारह आ रहा है। चलो भाई डी बारह और ए तीन, ये दो चीज होगी। अब बोल रहा है कौन सा पद चौवनवे पद से एक सौ बत्तीस ज्यादा है, यानी कौन सा पद कहे तो जब भी कौन सा पद कहे तो ए एन लिखो, तो ये कौन सा पद है, ठीक है, कौन सा पद चौवनवे पद से एक सौ बत्तीस ज्यादा है, यही कहना चाह रहा है, ठीक है। ये कंडीशन बोलेंगे जब भी कहे कौन सा पद तो ए एन लिख देना, भाई ए एन निकालेंगे। और उसके बाद कहा है चौवनवे पद से एक सौ बत्तीस ज़्यादा है, तो एक सौ बत्तीस ज़्यादा करोगे चौवनवे पद में तभी तो वो आएगा। चलो अब इसको करते हैं सॉल्व। इसके अंदर क्या आएगा, ए एन को लिख सकते हैं ए प्लस में एन माइनस एक गुने में डी, और यहाँ पे चौवनवे को ए प्लस तिरपन डी प्लस में एक सौ बत्तीस, ये आ गया। ए को रखा तीन, भाई रख दिया हमने तीन, एन माइनस में एक, और डी को क्या रखा तो बारह, ये ए कितना है तो ये ए हमारा तीन, तिरपन, और डी को रखा बारह प्लस में एक सौ बत्तीस, ये चीज़ आ गया, ठीक है। ये तीन से ये तीन कट गया, यानी इधर जाके माइनस होगा तो जीरो ही हो जाएगा ना। चलो ठीक है, इस बारह को अंदर गुना करेंगे तो ये बारह एन आएगा, और बारह को एक से करेंगे तो माइनस बारह आएगा, ठीक है। अब इसमें गुना करते हैं तो बारह पंचे साठ और बारह तीन छत्तीस, यानी ये आ रहा है छः सौ छत्तीस प्लस में एक सौ बत्तीस, ये दोनों गुना करेंगे तो यही आएगा। अब इनको जोड़ देते हैं, ठीक है भाई, या फिर इनको जोड़ देते हैं और बारह भी जुड़ेगा यहाँ पे, यानी अब मैं कह सकता हूँ बारह एन बराबर में छः सौ छत्तीस में जब ये जोड़ेंगे तो कितना होगा, अड़तीस अड़सठ, सात सौ अड़सठ आ रहा है, और प्लस में बारह आएगा। क्यों? क्योंकि ये माइनस वाला उधर जाके प्लस में हो जाएगा, तो ये बारह हो गया। अब मैं लिख सकता हूँ एन का मान कितना हो गया, तो ये आ गया तुम्हारा सत्तर अस्सी, सात सौ अस्सी बट्टे में बारह, ठीक है। तो ये हमारा बारह छिक बहत्तर और बारह पंचे साठ, मतलब पैंसठ, पैंसठ पे कट जाएगा। एन का मान कितना आ गया? पैंसठ आ गया। यानी हम कह सकते हैं कि भाई पैंसठवां पद जो है वो इस श्रेणी के चौवनवें पद से 132 ज़्यादा है। ये चीज़ होगा, यही कंडीशन लिखे थे और यहाँ से एन का मान हमारा पैंसठ आ गया। ठीक है, डन कि भाई पैंसठवां पद जो है वो इस श्रेणी के चौवनवें पद से 132 ज़्यादा है। चलो भाई इसको नोट कर लीजिए, उसके बाद आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बड़ा तसल्ली से बढ़ेंगे, बिल्कुल मजे में, और कंसेप्ट लेके, बिल्कुल कंसेप्ट लेके, कोई भी चीज़ थोड़ी सी चीज़ भी नहीं छोड़ने वाले। ठीक है, मजे में, क्योंकि हमें चाहिए पूरे नंबर, ऐसा नहीं भाई कुछ छुड़वाना है, भाई पूरे ये इस, इस चैप्टर से जितने भी क्वेश्चन आते हैं सब कंप्लीट होने वाले हैं। ठीक है, चलो भाई इसमें देखा तीन अंकों वाली संख्या, देखो ऐसे क्वेश्चन भी बहुत से बन जाते हैं। कैसे बन जाते हैं भाई? तीन अंकों वाली संख्या कितनी, तीन अंकों वाली कितनी संख्या सात से विभाजित होती है। अब इसने कहा है भाई तीन अंकों वाली कितनी संख्या सात से विभाजित होती है। ऐसे क्वेश्चन बनते हैं, बिल्कुल बनते हैं, आए हुए कई बार आ चुके हैं क्वेश्चन। तो इसकी बात करते हैं तो हल में आते हैं, तो पहले तो देखते हैं तीन अंकों वाली संख्या कौन सी होती है। तो तीन अंकों वाली संख्या स्टार्ट होती है सौ से और बढ़ते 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 नौ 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 तक जाती है, ये चीज़ होती है। लेकिन ना सौ किससे सात से विभाजित होता है और नौ सौ निन्यानवे भी सात से विभाजित नहीं होता। तो हमें वो संख्या लेनी है जो सात से विभाजित होती है। तो सौ के आसपास कौन सा है? तो एक सौ पाँच, एक सौ बारह, एक सौ उन्नीस, इस तरह से बढ़ता जाएगा। इसकी बात करें तो कितना होगा? तो जब भी इसको इसकी बात करें तो इसको करना भाग, इसको करना भाग सात से, तो सात एकम सात बचा दो, सात चौक अट्ठाईस बचा एक और सात दूनी चौदह। अब बचा कितना? देखो क्या चीज़ है, लास्ट में अगर नौ की जगह चार होता तो कट जाता ना, ठीक है। अगर नौ की जगह चार की जगह पाँच छः सात आठ नौ कुछ भी होता नहीं कटेगा, बस चार पे कटेगा ही, ठीक है। तो यहाँ चार होना चाहिए था, यानी अगर मैं कह सकते हैं यहाँ पाँच आ रहा है, जितना भी रिमाइंडर आ जाए, जितना भी किसी में भी रिमाइंडर आ जाए, उसको इससे माइनस कर देना, घटा देना, अपने आप आ जाएगा। यानी हम कह सकते हैं नौ सौ चौरानवे जो है वो लास्ट नंबर है जो सात से विभाजित होती है, ठीक है। चलो भाई ये चीज़ हो गया। इसके बाद क्या है, तीन अंकों वाली कितनी संख्या है, मतलब कितनी संख्या मतलब एन का मान ज्ञात करना है, ठीक है। चलो भाई इसके अंदर ए कितना है, 105, डी कितना है तो हम देख पा रहे हैं सात सात बढ़ रहा है तो सात आ जाएगा। अंतिम पद या एनवा पद कितना है तो ये हमें दे रखा है ए एन नौ सौ चौरानवे दे रखा है, ठीक है। अब ए एन का फॉर्मूला था हमारे पास एन माइनस एक गुने में डी, ए कितना आ रहा है तो ए आ रहा है हमारे पास, ए एन है नौ सौ चौरानवे, ए है एक सौ पाँच, एन माइनस एक, एन कितना है हमारे पास तो एन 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 तो निकालना ही है हमें, ठीक है। एन माइनस में एक और गुने में डी हमारे पास दे रखा है सात, अंदर गुना करते हैं सात एन माइनस में सात बराबर में नौ सौ चौरानवे, ठीक है। एक सौ पाँच में से सात गया तो बचा भाई अंठानवे, उसको उठा के इधर ले आते हैं तो नौ सौ चौरानवे माइनस में अंठानवे बराबर में सात एन, ये चीज़ आ गया। इसमें से जैसे ही हमने अंठानवे को माइनस किया और ये आ गया हमारे पास आठ सौ छियानवे बराबर में सात एन, ये आ रहा है। इस सात को उठा के नीचे ले आएंगे तो भाई यहीं से नीचे ले आता हूँ मैं, ठीक है। अब इसको भाग करते हैं तो कितना आएगा, तो सात एकम सात, सात दूनी चौदह और कितना सात आठ छप्पन, एन का मान एक सौ अट्ठाईस आ गया। इसको भाग करोगे तो एक सौ अट्ठाईस आ जाएगा। यानी हम कह सकते हैं कि तीन अंकों वाली एक सौ अट्ठाईस संख्या होती है जो सात से विभाजित होती है, ठीक है। तीन अंकों वाली कितनी होती है, एक सौ अट्ठाईस संख्या जो कि सात से विभाजित होती है, और ये हमने निकाल लिया। इस तरह से दो अंकों वाला भी पूछ सकता है, ठीक है ना, और ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड करना चाहे तो चार अंकों वाला ही पूछ सकता है। तो उसमें आपको करना क्या है, उसको आपको बस शुरू वाला नंबर और लास्ट वाला नंबर निकाल लेना है, ठीक है। और अंतर तो इसी तरह से बढ़ेगा क्योंकि सात का है तो सात सात के हिसाब से होगा, छः भी कह सकता है, पाँच भी कह सकता है, चार भी कह सकता है, कुछ भी कह सकता है। उस हिसाब से उसको हम जोड़ते जाएंगे और श्रेणी हमारी बन जाएगी और उस अनुसार हम जोड़ पाएंगे इसको, ठीक है। तो इस तरह के जितने भी क्वेश्चन बनेंगे वो इसी तरह से सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। चलो भाई इसको नोट कर लो, आते हैं नेक्स्ट पे। अगले क्वेश्चन की बात करें तो इसमें बोल रहा है एन के किस मान के लिए दोनों श्रेणियां तिरसठ, पैंसठ, सड़सठ और तीन, दस, सत्रह, मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है, दो श्रेणियां दिख रही हैं। एक श्रेणी हमारी है तिरसठ, पैंसठ, सड़सठ और डॉट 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 चल रहा है, और दूसरा है तीन, दस, सत्रह और डॉट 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 चल रहा है, ठीक है, ये चीज़ चल रही है। अब इसमें कहा है कि किस मान के लिए, एन के किस मान के लिए दोनों समांतर श्रेणियां एनवे पद में बराबर हो जाएगी। अब तुम देख पा रहे हो ये दो दो बढ़ रहा है और ये सात सात बढ़ रहा है, यानी एक तो टाइम आएगा कि ये इसको पकड़ लेगा, ठीक है। अब पकड़ने का मतलब क्या है, दोनों पदे बराबर हो जाए, सेम हो जाए। जैसे इसमें क्या रखा है, एनवे पद में बराबर हो जाए, बराबर होना है इसे, ठीक है। तो इस कंडीशन से देख सकते हैं, अगर पहले वाले की बात करें तो भाई हमने देखा ए जो है वो तिरसठ है, ठीक है, और डी जो है वो दो है, यही है। दूसरे वाले की बात करें तो ए है तीन और डी कितना है, सात आ रहा है, ठीक है। ये दो चीज़ें हैं, दो अलग अलग एपी हैं और उनका ए और डी तो अलग होगा, इसलिए मैंने बड़ा ए और बड़ा डी और छोटा ए छोटा डी ले लिया है, ठीक है। अब इसने कहा है कौन से एन, एन पे, एन वे पद पे, यानी कि ये प्रश्न के अनुसार क्या हो रहा है, ए एन बराबर में ए एन आ रहा है। भाई छोटा वाला और बड़ा वाला का एनवा पद बराबर होना चाहिए, एक है ना, एनवे पद बराबर होना चाहिए, तो हमने बराबर लिख दिया इसको। अब इसको सॉल्यूशन करते हैं कैसे होगा, तो ए प्लस में एन माइनस एक गुने में डी बराबर में ए प्लस में एन माइनस एक गुने में डी, ये चीज़ हो जाएगा। चलो भाई ए की बात करते हैं, बड़ा ए कितना है तो तिरसठ है, बड़ा ए तिरसठ है, ठीक है, प्लस में एन माइनस एक, एन माइनस एक पता नहीं क्या होता है क्योंकि एन तो हमें निकालना है, और डी कितना दे रखा है तो डी दो दे रखा है, डी को दो लिख दिया। उसके बाद इसमें है ए, ए कितना है इसका छोटा वाला तीन है भाई, ये तीन लिख दिया, प्लस में एन माइनस एक गुने में डी, डी कितना है इसका छोटा वाला डी सात है, चलो भाई ये भी लिख दिया। अब इसको सॉल्व करते हैं, तो सॉल्व करते क्या आ रहा है तो तिरसठ आ रहा है, प्लस में दो एन माइनस में दो बराबर में भाई दो को अंदर गुना कर दिया गया, ठीक है। तीन की बात करें तो तीन आ रहा है, प्लस में सात एन आ रहा है और माइनस में सात आ रहा है, ठीक है। चलो भाई अब हम कह सकते हैं तिरसठ में से दो गया, तिरसठ में दो गया कितना बचेगा इकसठ बचेगा, ठीक है। अब तीन में से सात गया तो माइनस चार होगा, और माइनस चार को उठा के जब इधर लाएंगे तो प्लस चार हो जाएगा। अब यहाँ सात एन है, इस दो एन को उठा के उधर ले जाएंगे तो माइनस दो एन आ जाएगा, ठीक है। इसको कह सकते हैं पैंसठ, इसको कह सकते हैं पाँच एन। एन का मान कितना होगा तो पैंसठ बटे में पाँच, ये पैंसठ है और बटे में पाँच हो जाएगा, और इसको जैसे ही हमने भाग किया तो पाँच एकम पाँच, पाँच तिया पंद्रह, मतलब तेरह पे कट रहा है, यानी एन का मान आ गया तेरह, ठीक है। एन का मान तेरह आने का मतलब क्या है, ये दोनों एपी, ये दोनों जो समांतर श्रेणी थी के तेरहवां पद, इसका तेरहवां पद और इसका तेरहवां पद बराबर होगा, सेम होगा, ठीक है। यहाँ हमने एन का मान तेरह कैसे निकाला भाई, दोनों को बराबर लिखा और वहीं से एन का मान तेरह निकाला है। इसका मतलब क्या हो रहा है, इसका मतलब ये दोनों एपी जो है, श्रेणी जो है वो तेरहवें पद पर बिल्कुल बराबर हो जाएगी, ठीक है। चलो आप इसको नोट कर सकते हो और उसके बाद आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हम्म, तो ये अगला क्वेश्चन हमारे पास है, इसमें हमने ये वाला क्वेश्चन तो कर लिया, ठीक है। हाँ, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, किसी एपी के चौथे और आठवें पदों का योग चौबीस है। अब देखो इसमें कर दिया थोड़ा सा क्वेश्चन में ट्विस्ट अलग किया है, क्या कि दो पदों के योग के बराबर में क्या दिया, योग कैसे किया है, चौथा पद, इसमें हल की बात करें तो इसने कहा है चौथा पद और आठवां पद, इनका योग दे रखा है चौबीस, ठीक है। और छठे पद और दसवें पद का योग कितना है, चवालीस है। छठे पद और दसवें पद का योग कितना है, चवालीस है, ठीक है। अब चौथे पद की बात करें तो चौथा पद क्या होता है, तो ए प्लस में तीन डी होता है, ठीक है। आठवां पद क्या होगा, ए प्लस में सात डी हो जाएगा और बराबर में चौबीस है, ठीक है। इसकी बात करें तो कितना होगा, ए प्लस में पाँच डी होगा और प्लस में ए प्लस में नौ डी होगा और बराबर में चवालीस आ गया, ठीक है। ये चीज़ कह सकते हैं बिल्कुल। चलो भाई अब इसमें कह सकते हैं, देखो क्या क्या कट रहा है, काट दे सीधे कि जोड़ के काटे, चलो भाई जोड़ के काट देते हैं। जोड़ने का मतलब क्या है, ए और ए दो ए हो जाएगा, सात और तीन दस हो जाएगा, यानी इसी को अब लिख सकते हैं हम क्या, चलो हम क्या करते हैं ना, एक एक करके करते हैं ना कि आपको कोई परेशानी ना हो। यहाँ पर हमने कर दिया ये फर्स्ट और सेकंड है। अब इसमें ए और ए करेंगे तो दो ए आ जाएगा और प्लस में तीन और सात दस डी हो जाएगा और बराबर में चौबीस आ गया। ये आ गया समीकरण एक बन गया, ठीक है। अब दूसरे वाले की बात करें ए छः करके, तो ए छः को करेंगे ए प्लस में पाँच डी प्लस में ए प्लस में नौ डी और बराबर में चवालीस है। इसको कर सकते हैं ए और ए दो ए हो जाएगा और पाँच और नौ चौदह डी हो जाएगा और बराबर में चवालीस है, ठीक है। ये चीज़ आ गया। तो भाई ये दूसरी समीकरण हो गई। इन दोनों समीकरण को एक साथ रखेंगे, कैसे भाई? समीकरण एक और दो के अनुसार, ठीक है भाई, एक और दो के अनुसार। तो इसमें क्या कर दिया हमने, दो ए प्लस में दस डी बराबर में चौबीस है और दो ए प्लस में चौदह डी बराबर में चवालीस है। चलो भाई ठीक है, अब कह सकते हैं यहाँ से दो से दो कट गया भाई, कट गया। दस में से चौदह गया माइनस चार डी, चौबीस में से चवालीस गया तो माइनस बीस आएगा। और यहाँ से हम कह सकते हैं डी का मान कितना आ रहा है, माइनस बीस बटे में माइनस चार, डी बराबर में पाँच है। ठीक है भाई, डी का मान पाँच आ गया। क्या निकालना था इस, ये तो हमने डी निकाल लिया है। एपी के प्रथम तीन पद ज्ञात कीजिए। प्रथम तीन पद मतलब अब डी निकल गया, हम ए भी निकाल लेते हैं, सब निकल जाएगा। अब इस डी का मान उठा के हम पहले पद में रख, पहले समीकरण में रख देते हैं। तो डी को जब पहले समीकरण में रखा, डी का मान समीकरण एक में रखने पर, अब क्या करते हैं दूसरी स्लाइड ले लेते हैं जिसमें कि हाँ डी का मान समीकरण एक में रखने पर, अब डी का मान पाँच आया उसको समीकरण एक में रखेंगे तो यहाँ रखते क्या हो जाएगा, ये हमारे पास दो ए प्लस में चौदह डी बराबर में था दो ए प्लस दस डी बराबर में चौबीस है, ठीक है। अब ये दो ए तो ठीक, दस डी का मान कितना है पाँच बराबर में चौबीस है, ये चीज़ हो गया भाई। डी का मान यहाँ पर क्या रखा, पाँच रखा हमने और बराबर में चौबीस आ गया, ठीक है। यहाँ से हम निकालना चाहें तो पचास आ रहा है और दो ए बराबर में चौबीस माइनस में पचास आएगा। अब यहाँ कर सकते हैं दो ए बराबर में माइनस छब्बीस आएगा और ए बराबर में कितना आ जाएगा, माइनस तेरह आ जाएगा। दो से नीचे कटेगा माइनस तेरह आ जाएगा। यानी हम कह सकते हैं पहला पद कितना है, माइनस तेरह है। तो देखो इसके में कितने सब पद निकालने हैं, प्रथम तीन पद ज्ञात करने हैं। तो तीन पद की बात करें तो पहला पद होगा माइनस तेरह, ठीक है, अगला पद क्या है, डी कितना आया था इसका, पाँच, यानी इसमें पाँच जुड़ेगा, इसमें पाँच जोड़ते कितना हो जाएगा, माइनस आठ हो जाएगा, पाँच जोड़ते कितना हो जाएगा तो माइनस तीन हो जाएगा, और इसी तरह से समीकरण बन जाएंगे। और यहाँ पे पहला, दूसरा, तीसरा पद हमने ज्ञात कर लिया है। ठीक है, तो आप ये नोट कर सकते हैं और बाकी ये भी। चलो भाई, ये ये सारे आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार पेपर में पूछे भी जा चुके हैं। ठीक है, ये आपके अभी तक के जो कौन से हैं एनवे पद के जितने भी क्वेश्चन थे एनसीईआरटी के बेस पे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वो हमने कर लिया है कंप्लीट। अब आते हैं क्वेश्चन किस पे, तो भाई योग के बारे में आते हैं। तो योग के बारे में आपको थोड़ा मैं बता देता हूँ कि भाई एन पदों का योग क्या था। योग की बात करें, कोई भी समीकरण जैसे कि ए वन है, ए टू है, ए थ्री है, ए फोर है, और ये बढ़ते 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 ए एन तक चला गया। ठीक है, अगर इनके योग की बात करें कि ये जोड़ते जोड़ते कितना आएगा, इनको जोड़ने पे क्या आएगा, कैसे जोड़ा जाए इसको, तो इस पूरे के योग को एस एन कहा जाता है, यानी कि एन पदों के योग, इसे कहा जाता है एस एन। एस एन क्या कहते हैं, एन पदों का योग होता है। ठीक है, अब इसकी बात करें तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका मैं डायरेक्ट फॉर्मूले पे आता हूँ। इसका फॉर्मूला क्या था हमारा एस एन का, तो ये था आपका एन बटे में दो, दो ए प्लस में एन माइनस एक गुने में डी, ये एस एन का फॉर्मूला था। यानी एन पदों को जब जोड़ना हो तो ये फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। इसमें ए डी एन तो आपको पता ही है क्या था कि ए पहला पद है, डी सार्वंतर है, एन क्या है, पदों की संख्या है, ये तो पता ही है आपको जो अभी तक हम पढ़ते आ रहे हैं। ठीक है, इसी में देखो क्या है, एन बटे दो, दो ए की जगह मैं लिख दूं ए प्लस में ए एन माइनस एक गुने में डी, ऐसा लिख दूं मैं मान लो। इस दो ए को मैंने ए और ए लिख दिया, तो क्या ये आपको दिख रहा है क्या था, ये ए एन का फॉर्मूला है, है ना। तो इसकी जगह हम क्या कर देंगे, इसकी जगह हम ए एन लिख देंगे, ये लिख सकते हैं। यानी अगर हमें एनवा पद दे रखा है तो आप ये फॉर्मूला लगा सकते हो। ठीक है, या फिर हम इसको कह सकते हैं एन बटे दो ए प्लस में एल भी कह सकते हैं। अगर अंतिम पद दे रखा है, अगर अंतिम पद दिया हुआ है तो ये फॉर्मूला आपको लगा देना है। ठीक है ना, एल यहाँ पर लिखा, ए लिखा और एन बटे दो लिख दिया, ये चीज हो गया। ठीक है, यानी क्वेश्चन थोड़ा सा ईजी हो जाएगा, बड़ा फॉर्मूला नहीं लगाना पड़ेगा अगर अंतिम पद आपको दे रखा है तो। ठीक है, चलो भाई ये हो गया। तो ये दो फॉर्मूले हैं जो आपको थोड़े से याद होने चाहिए, जिससे कि क्वेश्चंस क्या है बहुत ईजिली सॉल्व होने वाले हैं। ओके, चलो हम्म अगले क्वेश्चन की बात करें, निम्नलिखित समांतर श्रेणी का योग ज्ञात कीजिए। अब इसने कहा है पहले बारह पदों तक का योग, पदों का योग चाहिए, यानी इसमें हम देख पा रहे हैं ए कितना है, तो ए दे रखा है माइनस सैंतीस, डी कितना है तो डी दे रखा है भाई दूसरे पद में से माइनस करना है पहले पद को, ऐसे डी निकलता है, तो माइनस माइनस प्लस होगा, यानी माइनस तैंतीस प्लस में सैंतीस और ये हो जाएगा चार। ठीक है, तो डी का मान आ गया चार।
चलो भाई डी का मान चार और ए का मान माइनस सैंतीस, डन। चलो अब इसमें निकालना है बारहवें बारह पदों का योग, बारह पदों का योग मतलब एस बारह निकालना है, ठीक है। अब बारह पदों के लिए योग के लिए क्या है, मैं पहले फॉर्मूला लिखता हूँ, फॉर्मूले के बाद क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। एस एन जो था एन बटे में दो, दो ए प्लस में एन माइनस एक गुने में डी, ठीक है। एस निकालना है बारह, तो क्या हो जाएगा, एन हमें बारह पता है, ठीक है, दो ए, ए कितना पता है तो माइनस सैंतीस, एन माइनस एक, एन कितना है तो बारह, बारह माइनस एक यानी ग्यारह, इसको ग्यारह ही लिख लेते हैं, और गुने में डी कितना है तो डी है चार, ठीक है भाई। अब इसको सॉल्व करना चाहें तो क्या आएगा, बारह दो से कट जाएगा, छः बचेगा, यानी छः बचा, और सैंतीस दूनी तो सैंतीस दूनी चौहत्तर हो जाएगा, सैंतीस को दो से गुना करोगे चौहत्तर ही आएगा, तो माइनस चौहत्तर प्लस में चौवालीस, ठीक है। अब इसको क्या लिख सकते हैं भाई, चौहत्तर चौवालीस, चार तीन सात तीस आएगा, माइनस तीस आएगा, यानी हम कह सकते हैं एस बारह जो आ गया वो आ गया माइनस तीस आ गया, ठीक है ना, एस बारह माइनस तीस आ गया और गुने में छः भी तो है, छः गुने में माइनस तीस आ गया, और यहाँ इसको गुना करते आ रहा है छः तीन अठारह, एक सौ अस्सी आ रहा है एस बारह, ठीक है ना, एस बारह यानी पहले बारह पदों का योग कितना आ रहा है, एक सौ अस्सी माइनस में आ रहा है, ओके। चलो तो यहाँ हमने क्या देख लिया भाई, क्या दे रखा था, एन का मान दे रखा था, एन का मान दे रखा था, ए का मान दे रखा था और डी का मान दे रखा था, तीन मान दे रखे थे, तो हमें यही फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, अंतिम पद नहीं दिया हुआ था, ठीक है। चलो भाई इसको नोट कर सकते हो। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन में क्या है, ये थोड़ा पॉइंट वाला क्वेश्चन हो गया, पहले वो था माइनस वाला, तो भाई माइनस में मोस्टली गलती करते हैं, इसलिए मैंने उसको उठाया था कि भाई माइनस में आप गलती ना करो, माइनस वाला किस तरह चल रहा है, इसलिए क्वेश्चन उठाया। यहाँ पे शायद आप पॉइंट वाले में थोड़ी गलती कर सकते हो, इसलिए मैंने ये क्वेश्चन उठा लिया, ठीक है, कि आपको ये पता होना चाहिए। इसकी बात करते हैं तो यहाँ पर क्या है, ए कितना दे रखा है तो जीरो पॉइंट छः, डी कितना दे रखा है तो वही one point seven minus zero point छः, दूसरे में से पहले पद को माइनस करेंगे, यानी ये आ रहा है हमारा वन पॉइंट वन, एक पॉइंट एक आंसर आ रहा है डी, ये ए आ रहा है, और सौ पदों का योग चाहिए, यानी कि एन का मान कितना है, सौ है। ये चीज़ तीन चीज़ हमें इसमें दे रखी है, ठीक है ना, ये चीज़ क्या है, दिया हमें है। चलो भाई ये आपके लिख सकते हो, दिया है हमें है, ठीक है। अब इसके हल की बात करें तो हल में आप कह सकते हो कि भाई हमें निकालना है एस हंड्रेड, मतलब एस सौ, सौ पदों का योग निकालना है, तो डायरेक्ट फॉर्मूला लगाएंगे, क्या आ रहा है सौ बटे में दो, दो ए, ए कितना है जीरो पॉइंट छः प्लस में एन माइनस वन मतलब निन्यानवे, और डी कितना है तो डी आपको दे रखा है वन पॉइंट वन, एक पॉइंट एक दे रखा है, ठीक है। इससे काटा हमने पचास, पचास एक पॉइंट दो प्लस में इसको गुना करेंगे तो ये कितना आएगा भाई, तो ग्यारह निम निन्यानवे और ग्यारह निम निन्यानवे और निन्यानवे और नौ, एक सौ आठ, ये आ रहा है आपके पास, ठीक है। इसको जैसे ही आपने जोड़ा तो जोड़ते क्या आ रहा है, ये एक पॉइंट दो इसमें जोड़ेंगे तो ये आएगा हमारा एक सौ नौ पॉइंट में एक और एक सौ दस पॉइंट में एक आ रहा है, ये आ गया। इसको पचास से गुना कर देते हैं तो पचास से गुना करते ही आ रहा है ये पाँच पाँच जीरो पाँच, ये आपका आ गया, ठीक है। इसको जैसे ही पचास से गुना करोगे तो ये आपका आंसर आ जाएगा। चलो इसमें कोई दिक्कत आने वाली नहीं है, इसको बस आपको जोड़ घटा गुना भाग आना चाहिए। मेनली क्या जोड़ घटा गुना गुना भाग तो ढंग से रखो, अपनी कैलकुलेशन ठीक रखनी है, ठीक है। तो क्वेश्चन बहुत ही फटाफट होने वाले हैं क्योंकि फॉर्मूला तो एक ही है, एक ही फॉर्मूला हर किसी में लग रहा है, कैलकुलेशन को करो फास्ट, ठीक है। और क्वेश्चन में देखो भाई क्या दिया है और क्या निकालना है, कि भाई यहाँ पर ए एन डी दे रखा है और सौ पदों का योग निकालना है तो एस हंड्रेड हो जाएगा बस, ठीक है। चलो भाई आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन में थोड़ा सा फर्क क्या है कि इसमें आपको अंतिम पद दे दिया है, बड़ी अच्छी बात है, अंतिम पद दे दिया, लेकिन पिछले क्वेश्चन में क्या था, पिछले क्वेश्चन में एन दे रखा था। यहाँ देखो क्या क्या चीज़ दे रखा है, इसमें दिया है मैं कह सकते हो ए आपको दे रखा है चौंतीस, ठीक है, डी आपको दे रखा है भाई घट रहा है दो मतलब माइनस दो, और ए एन कितना दे रखा है दस दे रखा है, लेकिन और हमें निकालना क्या है भाई, इस पूरे का योग चाहिए, यानी हमें एस एन निकालना है, और एस एन निकालने के लिए हमारे पास एन होना जरूरी है, और जब तक एन नहीं होगा तब तक एस एन नहीं निकलने वाला, क्योंकि एस एन के फॉर्मूले में क्या था, एन बटे में दो, दो A plus N minus one गुने में डी था, ऐसे था, या फिर एन बटे में दो जब अंतिम पद दिया रहता है तो एन बटे दो फिर ब्रैकेट में ए प्लस में एल था या ए प्लस में ए एन था, तो एन तो आ रहा है ना, तो एन नहीं पता तो पहले एन निकालो, एन कैसे निकलेगा, तो एन निकालने के लिए बताऊं तो पिछले वाले फॉर्मूले में जाएंगे, जो हम एन निकालते थे उसमें एनवा पद निकालते थे ना, तो पिछले वाले जो प्रश्नावली है उसके अकॉर्डिंग जाएंगे। तो इसमें हल में आते हैं तो हमें पता है ए एन दस है, ए एन दस है, ए एन को लिख सकते हैं ए प्लस में एन माइनस एक गुने में डी बराबर में दस आ रहा है। ए कितना है, तो ए हमें दे रखा है चौंतीस, बहुत बढ़िया। एन माइनस में एक, एन नहीं पता वही तो हमें निकालना है, और डी हमें दे रखा है दो माइनस का बराबर में दस, ठीक है। इसको जैसे अंदर गुना करोगे तो गुना करते क्या आ रहा है, तो भाई ये आ रहा है चौंतीस माइनस में दो एन प्लस में दो बराबर में दस है, ठीक है। माइनस दो को अंदर गुना किया तो माइनस में दो एन और प्लस में दो बराबर में दस आ गया, ठीक है। दो को चौंतीस से गुना किया तो छत्तीस, मतलब जोड़ा तो छत्तीस आ गया, और माइनस दो को उठा के दूसरी तरफ भेज देंगे तो प्लस दो हो जाएगा। दस को उठा के धर लाएंगे तो माइनस दस आएगा, ठीक है। इसको माइनस करते ही छब्बीस आ रहा है, बराबर में दो एन आ रहा है, एन का मान कितना आ रहा है? तेरह, ठीक है भाई। तो यानी यहाँ से हमें पता चल गया इसका एन कितना आ गया, तेरह आ गया। अब लग, निकालेंगे हम योग निकालेंगे, ठीक है ना, इस श्रेणी का योग निकालना है। अब योग निकालना है तो क्या निकालना पड़ेगा, एस तेरह निकालना पड़ेगा, जो कि आ जाएगा तेरह बटे में दो। फिर ए, ए कितना है चौंतीस, ठीक है, और एल कितना है तो एल कह सकते हैं या फिर अंतिम पद या ए एन कह सकते हैं, वो दस है तो दस लिख दिया हमने, ठीक है। अब इसको लिखा जा सकता है भाई तेरह बटे में दो गुने में चवालीस आ जाएगा, दो से इसको काट दिया बाईस आ जाएगा, तो उसमें कह सकते हैं बाईस तिया छियासठ का छः हासिल दस हासिल छः, ठीक है, और बाईस एकम बाईस और छः अट्ठाईस, ये आ गया आपका एस तेरह, ठीक है, ये आपका एस तेरह आ गया, यानी पहले तेरह पदों का योग आपका दो सौ छियासी आ गया। तो ये एक चीज़ याद रखना कि जहाँ पर यहाँ पर ऐसी सीरीज मिल जाए, ऐसी श्रेणी मिल जाए और यहाँ आपको एन नहीं दे रखा, तो आपको क्या करना है, पहले ए एन वाले फॉर्मूले से एन निकालना है, उसके बाद कहीं जाके आप इसका योग निकाल पाओगे, ठीक है, याद रहेगा। चलो बहुत अच्छा, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब अगले क्वेश्चन में भी ऐसे ही है भाई, आपको ए एन दे रखा है, ए दे रखा है, डी दे रखा है, लेकिन एन नहीं दे रखा, तो पहला काम एन निकालना। तो यानी ए कितना दे रखा है तो माइनस पाँच, माइनस पाँच है, डी कितना दे रखा है तो माइनस आठ माइनस में माइनस पाँच, यानी इसको कह देंगे माइनस आठ प्लस में पाँच, यानी ये आ रहा है हमारे पास माइनस तीन, डी का मान आ गया माइनस तीन, बहुत बढ़िया कि भाई इसका डी कितना आ गया, माइनस तीन आ गया। उसके बाद हम दे सकते हैं ए भी हमें पता है, डी भी पता है, और ए एन कितना है माइनस दो सौ तीस है। ओके, अब हमें निकालना है इसमें सबसे पहले एन, उसके बाद फाइनली एस एन, ये दो चीज़ निकालनी है हमें। निकालना तो ऐसा नहीं है, लेकिन एस एन निकालने के लिए एन निकालना कंपलसरी है, जरूरी है बिल्कुल, ठीक है ना। चलो भाई, तो पहले हम एन की बात करते हैं, तो ए एन दो सौ तीस था, उसी के अनुसार चलेंगे। भाई इसका जो हल है ये तो क्या था आपका, ये दिया है था, ये दिया है मैं था। ए, हल की बात करें तो ए एन हमें दे रखा है दो सौ तीस माइनस में, ठीक है। ए एन को कहेंगे तो ए प्लस में एन माइनस एक गुने में डी बराबर में माइनस दो सौ तीस, ठीक है। ए का मान कितना है तो ए का मान है माइनस पाँच, तो लिखा माइनस पाँच प्लस में एन माइनस एक, एन कितना दे रखा है तो एन आपको दे रखा है पता नहीं, एन तो निकालना ही है, यही तो मुद्दा था। डी हमें दे रखा है कितना माइनस तीन, तो लिखा माइनस तीन बराबर में दो सौ तीस।
अंदर गुना करते हैं माइनस पाँच माइनस में तीन एन प्लस में तीन बराबर में दो सौ तीस। ठीक है भाई, इस दो सौ तीस को उठा के इधर ले आते हैं तो कितना हो जाएगा दो सौ तीस, ये माइनस पाँच प्लस में तीन कितना होगा, माइनस दो आएगा। ठीक है, और तीन एन को उठा के उस साइड लेके चले जाते हैं, यही हो रहा है हमारे पास माइनस पाँच और तीन मिलके माइनस दो, उसको रहने दिया, जो उधर माइनस दो सौ तीस था उसको उठा के इधर लेके आ गए, अब बचा दो सौ अट्ठाईस, ये तीन नीचे आ जाएगा, एन आ गया, तीन सत्ते इक्कीस और तीन छिक अट्ठारह मतलब छिहत्तर आ रहा है, तीन सत्ते इक्कीस और तीन छिक अट्ठारह यानी एन का मान कितना आ गया, छिहत्तर आ गया। चलो भाई एन का मान छिहत्तर आ गया, एन का मान छिहत्तर है, ए का मान माइनस पाँच है, डी का मान माइनस तीस है, तीन है। अब निकालना है हमें एस छिहत्तर, क्योंकि एन का मान छिहत्तर है तो एस एन निकालना है तो एस छिहत्तर निकालना होगा। तो भाई छिहत्तर बटे में दो और ए, ए कितना है माइनस पाँच और ए एन लास्ट टर्म अंतिम पद कितना है माइनस दो सौ तीस, ये हो गया। इसको लिखा जा सकता है क्या, दो से हमने जैसे इसको काटा कितने पे कटेगा, अड़तीस पे कटेगा, तो यहाँ हम कह सकते हैं ये अड़तीस है और गुने में माइनस दो सौ तीस और माइनस पाँच मतलब माइनस दो सौ पैंतीस। ठीक है, ये आ गया। अब इसको करना है गुना, तो भाई गुना करो इसको कितना आएगा, तो इसको गुना करने की बात करें तो यहाँ पर हमारे पास आ रहा है ये आ जाएगा आपका आठ हज़ार नौ सौ तीस। ठीक है, इसका आप गुना कर लेना, गुना इतना ही आएगा आपका आठ हज़ार नौ सौ तीस आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ हम क्या देख पा रहे हैं कि भाई अगर अंतिम पद दिया हुआ है, ए दिया हुआ है, डी दिया हुआ है, ठीक है, तो एन निकालना तो जरूरी था, एन निकालना जरूरी था, तो पहले हमने एन निकाला, उसके बाद कहीं जाके एस एन निकाला, और एस एन में जस्ट फार्मूला रखना है और वैल्यूज़ को रख देना है, बात खत्म। ठीक है, रखना नहीं है, जोड़ना घटाना भी है, वो भी करना पड़ेगा आपको, तो ये जोड़ना घटाना गुना भाग करना वो तो आपको आता ही है, इसलिए आप कर सकते हो। ठीक है, तो आप इसको नोट कर लीजिए और आते हैं फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाँ भाई, तो अगला क्वेश्चन क्या है, ये भाई थर्ड क्वेश्चन का थर्ड पार्ट आपका है। क्या दे रखा है, ए बारह दे रखा है सैंतीस, डी दे रखा है तीन, अब ए और एस बारह निकालना है। ठीक है, चलो भाई क्या क्या चीज़ है, ए बारह सैंतीस दे रखा है, ए बारह इसको लिख सकते हैं हम ए प्लस में ग्यारह डी और बराबर में सैंतीस है। ठीक है, डी आपको दे रखा है कितना, तीन दे रखा है। अब हमें निकालना है ए और एस बारह निकालना है। ठीक है, तो पहले तो इस डी को उठा के यहाँ रख देते हैं, ये जो डी है उसको उठा के यहाँ रख देते हैं, ए प्लस में ग्यारह गुने में तीन बराबर में सैंतीस है। ठीक है, ग्यारह या तैंतीस और तैंतीस उठ के दूसरी तरफ जाएगा, तो सैंतीस माइनस में तैंतीस, यानी ए का मान आ गया चार। चलो भाई, ए का मान चार आ गया, ए का मान चार आ गया। उसके बाद हमें कहा है एस बारह निकालने, और एस बारह के लिए क्या है, एस बारह के लिए देखो अंतिम पद एस एन के लिए, एस एन के लिए फॉर्मूला क्या था भाई, ये था एन बटे में दो ए प्लस में ए एन, यही था, ये चीज़ थी। अब एस एन मतलब कि अगर एस बारह है तो अगर ए बारह दिया हो तो हम डायरेक्ट पुट करके यही फार्मूला लगा सकते हैं। दे रखा है क्या, तो भाई हाँ बिल्कुल दे रखा है, ए बारह दे रखा है। तो हम लिख लेते हैं बारह बटे में दो, ए कितना है तो ए आया है हमारे पास चार, ठीक है, और ए बारह जो आया था वो है सैंतीस, ये लिख दिया हमने, ठीक है। अब दो से हमने बारह को काटा, दो छिक बारह हो गया, यानी हम कह सकते हैं छः गुने में सैंतीस चार इकतालीस हो गया। अब इसको कह सकते हैं भाई छः चक चौबीस और छः कम छः, यानी कि छः चक चौबीस दो सौ चालीस आएगा और एक दो सौ छियालीस आएगा, ये आ जाएगा, ठीक है। तो एस बारह का मान आपका आ गया दो सौ छियालीस। चलो भाई, तो यहाँ हमने बड़े ईजिली से पहला पद और बारह पदों का योग निकाल दिया, ठीक है। तो आप इसको नोट कर सकते हैं। आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हम्म, अगले क्वेश्चन की बात करें तो इसने दे रखा है ए एन कितना है, चार है, डी दो है, एस एन दे रखा है माइनस चौदह। अब एन और ए ज्ञात करना है। चलो भाई ठीक है, तो ए एन दे रखा है चार और एस एन इतना है, तो एस एन का मान कितना होता है, एस एन होता है एन बटे में दो और ए प्लस में ए एन होता है, यही होता है, ठीक है। क्या इसको हम यहाँ पे लगा सकते हैं डायरेक्टली? तो यहाँ पर लगाने के लिए अगर इसमें कहें तो हमें ए भी नहीं पता, ठीक है, और डी की ज़रूरत नहीं है इसमें, ए एन पता है और एस एन पता है, यानी हमारे पास इसके अंदर दो चीज़ें नहीं पता, एन और ए नहीं पता, इसलिए हम ये फॉर्मूला भी नहीं लगा सकते। तो हम क्या करते हैं, पहले ए एन के फॉर्मूले को ही सॉल्व कर लेते हैं। ए एन में क्या चीज़ है, ए एन बराबर में कितना होता है, ए प्लस में एन माइनस एक गुने में डी होता है, और बराबर में कितना है तो चार है। चलो ठीक है, ये अब यहाँ देख सकते हैं भाई ए का मान कितना है तो पता नहीं, एन माइनस एक पता नहीं, डी का मान है दो, ठीक है, बराबर में चार आ गया। ओके, दो को अंदर गुना किया तो ए प्लस में दो एन और माइनस में दो बराबर में चार आ गया। इस माइनस दो को उठा के उधर भेज देंगे तो क्या हो जाएगा, ए प्लस में दो एन बराबर में छः आ जाएगा। चलो भाई ये भी ठीक है। अब यहाँ से हम देख सकते हैं ए प्लस दो एन छः है तो हम दो एन को भी उधर ही भेज देते हैं, क्या दिक्कत है। ए बराबर में इस पूरे को करेंगे छः माइनस में दो एन आ गया, ठीक है भाई। अब हमें देखना है एस एन का फॉर्मूला। एस एन का फॉर्मूला क्या होता है, तो एस एन का फॉर्मूला है एन बटे में दो और ए प्लस में ए एन लिखा जा सकता है।
ठीक है, ए प्लस में ए एन लिखा जा सकता है क्योंकि ए एन हमें दे रखा था। ठीक है, अब इसमें जो जो मान है उसको रख देते हैं। एस एन का मान कितना है, माइनस चौदह, चलो भाई माइनस चौदह रखा हमने, बराबर में एन का मान कितना है, तो एन का मान नहीं पता, एन को रहने देते हैं। ए का मान कितना है, तो ए का मान हमने ऊपर निकाला हुआ है, तो छः माइनस में दो एन। अब बोलोगे सर ये तो गंदा सा एन आया, ए आया, कोई बात नहीं, इसको जब यहाँ पुट करेंगे तो चीज़ें सिर्फ एन में आ जाएगी सारी। ठीक है, ये आ गया ए का मान, ये आ गया, ठीक है, और ए एन का मान क्या है, तो ए एन का मान चार है, तो ए एन का मान चार लिख दिया। ठीक है, इस दो को उठा के इधर भेजेंगे, चौदह दूनी अट्ठाईस जाएगा। ठीक है, ये एन है, छः और चार दस माइनस में दो एन है, इस एन को अंदर गुना करेंगे तो कितना आएगा, दस एन माइनस में दो एन स्क्वायर बराबर में माइनस अट्ठाईस। ठीक है, इसको उठा के इधर लेके आएंगे तो कितना आ जाएगा ये, दो एन स्क्वायर माइनस में दस एन और माइनस में दो सौ माइनस में अट्ठाईस, याद है। ठीक है, इसमें से दो कॉमन ले लिया भाई, दो कॉमन लेते क्या आ रहा है, एन का स्क्वायर माइनस में पाँच एन माइनस में चौदह इक्वल टू में ज़ीरो। इस दो को उठा के उधर भेज देंगे। अब हमारे पास जो आ रहा है इसको करेंगे गुणनखंड। इसका गुणनखंड कैसे होगा, तो भाई ऐसे क्वेश्चन में याद रखना, जब भी ऐसी कंडीशन आती है तो यहाँ पर आपका क्या निकल जाएगा, एक द्विघातीय समीकरण बन ही जाना है। ठीक है ना, जब भी एन आप निकालोगे। अब यहाँ पे करना पड़ेगा क्या, गुणनखंड। तो भाई कैसे तोड़े इसको, ऐसे ऐसे तोड़ना जिनका जोड़ने पे तो पाँच है, जोड़ने या घटाने पे पाँच है और गुना करने पे माइनस चौदह है, तो आ जाएगा भाई कैसे, सात और दो, सात दूनी चौदह और सात में दो क्या पाँच बचेगा। चलो एन स्क्वायर प्लस में दो एन माइनस में सात एन और चौदह, ये आ गया। इसमें से एन कॉमन ले लिया हमने, एन प्लस में दो माइनस सात कॉमन ले लिया, एन प्लस में दो, ये चीज़ आ गई है। ठीक है, एन प्लस दो एन प्लस दो कॉमन ले लेंगे तो हमारे पास क्या आ रहा है, एन प्लस दो और एन माइनस में सात बराबर में ज़ीरो, ये चीज़ आ गई है। ठीक है, एन प्लस दो एन माइनस में सात ये आ गया है। अब यहाँ से हम लिख सकते हैं क्या, इसको इरेज करते हैं, अबे ये दो आ गया, यहाँ से एन के दो मान निकल सकते हैं। कैसे निकल सकते हैं, एन प्लस दो और एन माइनस सात, यानी हम कह सकते हैं एन प्लस दो के बराबर में जीरो लिखेंगे और एन माइनस सात के बराबर में एन माइनस सात के बराबर जीरो लिखेंगे। यहाँ पे दो जगह जा सकता है ना, इसके बराबर में भी जीरो लिखा जा सकता है, इसके बराबर में जीरो लिखा जा सकता है। ठीक है, तो दोनों के सामने हमने यहाँ जीरो लिखा और यहाँ से एन का मान आ गया माइनस दो और एन का मान आ गया सात। तो बताओ कौन सा सही है, कोई एक ही सही होगा। तो कौन सा सही है, तो हाँ बिल्कुल सही, पॉजिटिव वाला ये सही है और ये नेगेटिव वाला ये गलत है।
ये नहीं ले सकते, ठीक है। यानी हमने कल लास्ट क्लास में भी डिस्कस किया था, लास्ट क्लास में नहीं इसी में डिस्कस किया, शुरू में किया है डिस्कस। क्या डिस्कस किया था भाई कि भाई एन जो होता है वो एक दो तीन चार इस तरह से चलेगा तुम्हारा, ठीक है, इस तरह से चीज़ें चलेगी तुम्हारी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये चलना है आपका। चलो भाई, तो आप इसको नोट कर सकते हैं और आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। स्क्रीनशॉट भी इसका ले ही लो आप, स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हम्म इसमें देखा देखो एल दे रखा है अट्ठाईस, ठीक है भाई, अंतिम पद अट्ठाईस दे रखा है, एस दे रखा है एक सौ चवालीस। अब बोलोगे सर एस दे रखा है, एस एन नहीं दे रखा। जब ये लास्ट टर्म दिया है ना, एल दिया हुआ है, तो एस का मतलब भी है सम ऑफ एन टर्म, मतलब अंतिम पद तक का योग जो है, ठीक है ना, वो आपका इतना दे रखा है। कुल नौ पद हैं, यानी अब एन तुम्हें नौ दे दिया है, एन नौ दे रखा है, ठीक है। अगर ये अंतिम पद है तो ये ए एन होगा, या इसको ऐसे कह सकते हैं हम, ये एल है और ये अंतिम पद नौ है तो इसी को ए नाइन कहा जाएगा, और ये कितना है अट्ठाईस है, ठीक है। अब इस अट्ठाईस को ये अट्ठाईस आ गया, ठीक है, और ऐसा आपका ये है तो इसी के बराबर क्या हो जाएगा, एस नाइन हो जाएगा, जो कि आ रहा है एक सौ चवालीस आ रहा है, ठीक है। अब ए निकालना है, एक तो है कि पूरा फॉर्मूला इसमें से निकालो, इसके समीकरण बनाओ, दो समीकरण बनाओ और फिर सॉल्व करो, या फिर दूसरा आसान तरीका क्या है, एस नाइन को डायरेक्टली लिख सकते हैं क्या, एस नाइन को लिख सकते हैं नौ बटे में दो और ए प्लस में एल, पहला पद गुने में अंतिम पद जमा में, अंतिम पद क्या है हमारे पास, अंतिम पद दे रखा है अट्ठाईस, तो इसको लिखा है यहाँ पे अट्ठाईस, ठीक है। एस नाइन कितना था हमारे पास, एस नाइन हमें दे रखा है एक सौ चवालीस, तो ये लिखा है एक सौ चवालीस। इसको दो से इधर गुना किया तो दो सौ अट्ठासी होगा, बटे में आएगा नौ, बराबर में कितना आ रहा है तो ए प्लस में अट्ठाईस आ रहा है, ठीक है। इसको जब गुना करते हैं मतलब भाग करते हैं तो कितना होगा, नौ तिया सत्ताईस होगा और नौ दूनी अट्ठारह आएगा, मतलब ये बत्तीस पे कट रहा है, ये आ गया बत्तीस, बराबर में ए प्लस में अट्ठाईस आ रहा है। अट्ठाईस को इधर ले आके माइनस करेंगे तो ये चार आएगा, चार बराबर में ए आ गया, यानी पहला पद जो आ गया वो चार आ गया। चलो भाई ठीक है, पहला पद चार आ गया और निकालना ही पहला पद था, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, इस फॉर्मूले से डायरेक्टली बहुत ईजिली निकाल सकते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल लेंथी किया जाए, ये क्वेश्चन करने में बच्चे क्या करते हैं बहुत लेंथी कर देते हैं, क्योंकि इसको यहाँ से एक्सप्लेन करेंगे पूरा, ए प्लस आठ डी लिखा, इस, <coughs> इसका भी लिखा एन बटे में दो, दो A plus N minus one गुने में डी, इस तरह से करके दो समीकरण आएगी, फिर सॉल्व करेंगे, फिर ए और डी निकालेंगे, मतलब उस टाइम पे ए आता है। और यहाँ पर हम इसको डायरेक्टली भी कर सकते हैं, आप ऐसे भी क्वेश्चन कर सकते हो, ठीक है। चलो भाई आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
तो ये क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन जो हमने तुम्हें देखा है 636 योग प्राप्त करने के लिए एपी के कितने पद लेने चाहिए, भाई इतना ये चीज़ दे रखा है, इसके कितने पद लेने चाहिए 636 योग प्राप्त करने के लिए। तो इसकी बात करें तो हमें इसमें क्या दे रखा है, ए दे रखा है कितना 9, डी कितना दे रखा है तो 17 में से 9 जाएगा जो कि बचा 8। चलो भाई डी का मान भी 8 दे दिया है। अब इसने कहा है 636 योग प्राप्त करने के लिए, मतलब किसी ना किसी कुछ पदों का योग जो दे रखा है वो 636 है, और वो 636 प्राप्त करने के लिए कितने पद चाहिए, यानी एस एन दे रखा है हमें, भाई योग ही तो दे रखा है, 636 योग प्राप्त करना है, मतलब ये क्या है एस एन है, यानी एस एन दे रखा है 636, ठीक है। कितने पद चाहिए, मतलब एन का मान चाहिए, कितने पद, कितने पद मतलब एन निकालना है, ठीक है, यानी एन निकालना है यहाँ पे, ठीक है भाई, क्वेश्चन में आ गया। अब इसमें देखते हैं तो एस एन जो है उसको लिखा जा सकता है एन बटे में दो, दो ए प्लस में एन माइनस वन गुने में डी, ये चीज़ दे रखा है। एस एन कितना है 636, तो 636 लिख दिया, बराबर में एन बटे में दो है, दो ए है मतलब दो गुने में नौ है, एन माइनस एक है तो भाई एन तो हमें निकालना ही है, और डी कितना है तो डी हमें दे रखा है 8, ठीक है, इस दो को करेंगे इससे गुना, ठीक है, बारह सौ बहत्तर आएगा, ये एन आ गया, नौ दूनी अट्ठारह आएगा, ठीक है, आठ को एन से करेंगे तो आठ एन आएगा और आठ एकम आठ आएगा। चलो भाई ये भी ठीक है। इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो क्या आएगा भाई, अट्ठारह में से आठ गया दस बचेगा, यानी हम कह सकते हैं बारह सौ बहत्तर बराबर में एन दस प्लस में आठ एन, ये दे रखा है भाई, ठीक है, अट्ठारह में से आठ गया दस बचेगा, एन को अंदर गुना कर देते हैं, अंदर गुना करते ही क्या हो जाएगा भाई, दस एन प्लस में आठ एन स्क्वायर बराबर में बारह सौ बहत्तर, ठीक है, दो से पूरे को भाग कर देते हैं जिससे समीकरण छोटा हो जाएगा, तो दो से पूरे को भाग किया, ये आया चार, ये आया पाँच और ये आया छः सौ, छः सौ छत्तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर था, बहत्तर था, छिहत्तर क्यों लिख दिया मैंने, छः छत्तीस, मतलब अब समीकरण जो आई है इसको उठा के उधर भेजेंगे तो चार एन का वर्ग प्लस में पाँच एन माइनस में छः सौ छत्तीस बराबर में जीरो आ रहा है, ठीक है। अब क्या करेंगे, चार को गुना करेंगे इससे, चार को जब छः सौ छत्तीस से गुना करेंगे तो कितना आएगा, तो चार को छः सौ छत्तीस से गुना करते ही आ जाएगा ये चार छः चौक चौबीस आएगा, ठीक है, चार तिया बारह और बारह और दो, बारह और दो चौदह का चार हासिल एक, और छः चौक चौबीस और एक पच्चीस, चलो ठीक है, ये आ रहा है पच्चीस से चवालीस आ जाएगा किसको, इसको जब हम इससे गुना करते हैं तो यार है चार छः चक चौबीस, चार तिया बारह, दो चौदह का चार हासिल एक, छः चक चौबीस और एक पच्चीस, ठीक है, इतना आ रहा है। अब इसको करेंगे तोड़ेंगे भाई कितना आएगा, तो भाई इसको करना पड़ेगा फैक्टराइज, तो ये आपका करीब आएगा, इसका आ सकता है ये तिरपन और अड़तालीस आएगा, इसको हम कर सकते हैं तो यानी ये आ जाएगा चार एन स्क्वायर प्लस में तिरपन एन माइनस में अड़तालीस एन, छः सौ छत्तीस। जब इसको गुना करोगे तो वही आएगा पच्चीस सौ चवालीस, इसको जब घटाओगे तो आएगा पाँच आएगा, देख लेना। इसमें से कुछ कॉमन आ रहा है तो हाँ भाई कॉमन आ रहा है, एन कॉमन आ रहा है, तो बच गया फोर एन प्लस में तिरपन। इसमें कुछ कॉमन आ रहा है तो माइनस अड़तालीस कॉमन आ रहा है, सॉरी अड़तालीस कॉमन नहीं आएगा, इसमें कॉमन आ जाएगा बारह, माइनस बारह कॉमन आएगा, ठीक है। ये बच जाएगा कितना, चार एन बचेगा और प्लस में तिरपन बचेगा, ठीक है, ये चीज़ आपकी बच जाएगी। हम्म, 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 हाँ ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हैं चार एन चार एन ये चीज़ सेम हो जाएगा, तो चार एन प्लस में तिरपन ये आ गया, इन दोनों को सेम लिख दिया। अब यहाँ पर क्या एन माइनस में बारह, एन माइनस में बारह बराबर में ज़ीरो, यहाँ से चार एन के बराबर कितना आ रहा है भाई, इसके सामने जीरो रखोगे तो ये, इसको अलग से लिख के दिखा देता हूँ। हम्म, यहाँ पर क्या है, चार एन प्लस तिरपन है, प्लस तिरपन बराबर में जीरो, और दूसरा क्या है, चार एन माइनस में बारह बराबर में ज़ीरो। यहाँ से चार एन की बात करें तो एन कितना आ रहा है, ये उस साइड जाएगा माइनस तिरपन बटे में चार आ गया, और एन का मान क्या आ गया, बारह आ गया, ठीक है। अब हमें पता है एन जो होता है वो प्राकृतिक संख्या होना चाहिए, एक दो तीन चार पाँच छः ऐसे होना चाहिए। तो क्या ये पॉसिबल है, ये वाला आंसर आएगा, तो ये वाला आंसर बिल्कुल नहीं आएगा और ये वाला आंसर आ जाएगा, यानी एन का मान बारह हो सकता है, ठीक है। क्वेश्चन में क्या था भाई, कितने पद होने चाहिए जिसका योग 636 होगा, तो भाई इसके कहेंगे कि इसके 12 पद, इस इस श्रेणी के 12 पदों का योग जो होगा वो कितना होगा, 636 होगा। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं एस बारह जो होगा वो 636 होगा, यही आंसर होगा, ठीक है। एन का मान 12, यही आंसर है, ये भी कह सकते हो ऐसे। चलो भाई चौथा क्वेश्चन भी कंप्लीट होता है यहाँ पे। अब इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला ये पांचवा क्वेश्चन है जिसमें देखा किसी एपी का प्रथम पद पाँच है, अंतिम पद पैंतालीस है और योग जो है वो चार सौ है। यानी प्रथम पद पाँच है, अंतिम पद जो है यानी ए एन जिसे कहते हैं पैंतालीस है और योग जो है योग मतलब एस एन दे रखा है, ये चार सौ दे रखा है, ठीक है ना। प्रथम पद पाँच है, अंतिम पद पैंतालीस और योग जो है चार सौ है, ठीक है। पदों की संख्या और सार्व अंतर ज्ञात कीजिए। भाई पद जो भी है उनकी संख्या बतानी है और सार्व अंतर बताना है, यानी कि संख्या का मान कहें तो एन का मान निकालना है और डी का मान निकालना है, ये दो चीज़ें निकालनी है, ठीक है। ये तो हमारे पास क्या है, दिया है, ठीक है। अब इसकी बात करें हल में तो ए एन को लिखा जाए, ए एन को कैसे लिखेंगे भाई, ए एन को लिखा जाए तो ए एन बराबर होता है ए प्लस में ए एन बराबर में ए प्लस में, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हम एन भी निकाल सकते हैं, हाँ एन निकाल सकते हैं, डायरेक्ट निकाल सकते हैं, एन डायरेक्ट ही निकाल सकते हैं यहाँ पे। कैसे, एस एन का फॉर्मूला क्या होता है, एन बटे में दो और ए प्लस में ए एन, ये चीज़ होता है, ठीक है। इसमें बात करें एस एन कितना है तो चार सौ, एन बटे में दो, ठीक है, एन बटे में दो आ गया। ए का देखें तो ए कितना आ रहा है तो पाँच आ रहा है, ए एन कितना आ रहा है तो ए एन पैंतालीस आ रहा है, ठीक है। इस दो को उठा के इधर भेजेंगे तो क्या हो जाएगा, चार सौ दूनी आठ सौ, चलो भाई आठ सौ लिख दिया, बराबर में ये पचास है तो पचास एन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से बात करें एन का मान तो कितना होगा, तो आठ सौ बटे में पचास आएगा, ये आएगा भाई आठ सौ बटे में पचास आएगा, ठीक है। जीरो से जीरो कट गया और सोलह पंचे अस्सी, यानी हम कह सकते हैं एन का मान सोलह आ गया। भाई कितना क्या क्या निकालना था इसमें, इसमें निकाल रहा है पदों की संख्या, तो कितना आ गया, सोलह आ गया, डन, ठीक है। उसके बाद बोला है सार्व अंतर भी निकालना है, मतलब डी भी निकालना है। तो अब देखो यहाँ से तो ये निकल गया, अब हम देखते हैं ए एन भी हमें देखा था, वहां से निकाल लेंगे डी, क्या दिक्कत है। ए एन को कहेंगे तो क्या होता है, ए प्लस में ए एन मतलब इसको कहेंगे ए सोलह बराबर में ए सोलह होगा, और इसको लिखा क्या जा सकता है, ए प्लस में पंद्रह डी, और ये बराबर किसके हैं, तो ये बराबर दे रखा है पैंतालीस के, ठीक है। एन का मान है कितना, सोलह, उस अकॉर्डिंग कर दिया, और हमें दे रखा है ए का मान पाँच, ए का मान पाँच दे रखा है, यहाँ पाँच लिखा, ये पंद्रह डी लिखा, बराबर में पैंतालीस है। इस पाँच को उठा के दूसरी तरफ भेजेंगे तो चालीस हो जाएगा, तो पंद्रह डी बराबर में चालीस आ गया, और डी का मान निकाला जाए तो चालीस बटे में पंद्रह आ रहा है, ठीक है, चालीस बटे में पंद्रह आ गया, चलो भाई ठीक है। अब हम इसको करेंगे भाग, कैसे करेंगे, पाँच तिया पंद्रह और पाँच अठे चालीस, यानी हम कह सकते हैं डी का मान कितना आ गया, आठ बटे तीन आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर हम हमने आठ बटे तीन निकाली, मतलब ये क्वेश्चन भी आपका बन सकता है कैसे कि भाई प्रथम पद दे रखा है, अंतिम पद दे रखा है और योग दे रखा है, और आपको कहा है पदों की संख्या और सार्वंतर निकालना है, इस तरह का क्वेश्चन भी बन सकता है, ठीक है। चलो भाई इसको नोट कर लो, उसके बाद आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
ओके, तो यहाँ पर देखते हैं यदि किसी एपी के प्रथम सात पदों का योग कितना है, उनचास दे रखा है। ठीक है भाई, जो क्वेश्चन कह रहा है वो लिख देते हैं कि पहले सात पदों का योग कितना है, उनचास है। ठीक है, और उसके बाद इसने कहा है प्रथम सत्रह पदों का योग कितना है, दो सौ नवासी है। तो पहले भाई इसको देख लेते हैं भाई, और पहले इसी को देख लेते हैं। तो सात तो सात पदों का योग क्या होगा, सात बटे में दो, दो ए प्लस में छः डी, ये होता है दो ए प्लस में एन माइनस एक गुने में डी होता है, तो एक करोगे तो छः, सात में से गया छः बचेगा। ठीक है भाई, ये उनचास दे रखा है। यहाँ से मैंने किया दो ए प्लस में छः डी, और ये नीचे का दो ऊपर जाएगा और सात जो है वो नीचे आएगा, इससे ये कट गया। ठीक है, दो ए प्लस में छः डी बराबर में चौदह आ गया। ठीक है, चलो भाई ये आपके आगे पहली समीकरण। दूसरे समीकरण के लिए क्या है, इसने दे रखा है एस सत्रह कितना है, टू एट नाइन, मतलब दो सौ नवासी आ गया। इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा सत्रह बटे में दो, दो ए प्लस में सोलह डी आएगा, बराबर में दो आठ नौ आ रहा है। चलो ठीक है, इस दो को ऊपर लेके जाएंगे और सत्रह को नीचे ले आएंगे, यानी ये कितना आ गया तुम्हारे पास, दो ए प्लस में सोलह डी बराबर में टू एट नाइन और गुने में दो बटे में सत्रह, ये आ रहा है भाई, सत्रह नीचे आ जाएगा, दो ऊपर जाएगा गुने में हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ से देखेंगे सत्रह से इसको काट दिया तो सत्रह पे कट रहा है। ठीक है, दो ए प्लस में सोलह डी बराबर में सत्रह दूनी चौंतीस, भाई ये आ गया। चलो भाई ठीक है, ये आ गया तुम्हारा दूसरा, ये पहली समीकरण होगी, वो दूसरी समीकरण होगी। डन। अब दोनों समीकरण को करते हैं हल, तो हम करेंगे क्या, समीकरण एक और दो के अनुसार। ठीक है भाई, तो इसमें क्या लिखेंगे, दो ए प्लस में सोलह डी बराबर में चौंतीस आएगा। ठीक है, दूसरी समीकरण लिखेंगे क्या, दो ए प्लस में छः डी, छः डी बराबर में कितना है तो चौदह है। चलो ये भी ठीक है, इसमें देख सकते हैं दो में से दो ए कट जाएगा, ये कट गया, सोलह में से छः गया दस बचा, चौंतीस में से चौदह गया तो ये बीस बचा। यहां से देख सकते हैं डी का मान कितना आ गया तो दो आ गया। चलो भाई डी का मान दो आ गया। हमें क्या निकालना है, तो इनके प्रथम एन पदों का योग निकालना है। ठीक है, एन पदों का योग निकालना है तो योग के लिए हमें ए भी पता होना चाहिए, डी भी पता होना चाहिए। तो भाई डी तो निकल गया, उसको किसी भी समीकरण में रख देते हैं, ए भी निकल जाएगा। तो हम लिख देते हैं भाई यहाँ पर दूसरी स्लाइड में ले लेते हैं। हम्म इसमें हमें दे रखा है क्या, डी का मान उठा के समीकरण एक में रख देते हैं। तो डी का मान समीकरण एक में रखने पर, ठीक है, डी का मान को क्या कर रहे हैं, समीकरण एक में रख दे रहे हैं। तो डी का मान जब समीकरण एक में रखेंगे तो क्या है, दो ए प्लस में छः डी है, तो यहाँ लिखेंगे दो ए प्लस में छः और डी, डी कितना है हमारे पास, तो डी है दो, और ये कितना आ रहा है हमारे पास चौदह, बराबर में चौदह है। तो दो ए की बात करें तो ये छः दूनी बारह होगा, बारह उधर जाके घट जाएगा, तो चौदह माइनस में बारह आ रहा है, तो दो ए बराबर में दो आ रहा है, और ए का मान कितना आ गया, एक आ गया। चलो जी बहुत बढ़िया, ए का मान एक आ गया, ठीक है, ए एक आ गया, डी दो आ गया। अब इसने कहा है एन पदों का योग निकालना है, तो एन पदों का योग मतलब एस एन निकालने के लिए इसने कह रखा है, ठीक है। फॉर्मूला क्या होता है, एन बटे में दो, दो ए प्लस में एन माइनस एक गुने में डी, यही होता है फॉर्मूला। ए और डी का मान रख देते हैं, तो भाई एन बटे दो तो ठीक है, दो ए, ए की जगह एक रखेंगे और एन माइनस में एक और डी की जगह क्या रखेंगे, तो डी की जगह रख रहे हैं दो, एन बटे में दो, दो प्लस पे दो अंतर गुना होगा, दो एन दो यहाँ होगा माइनस दो, ठीक है, दो में से दो गया जीरो, ठीक है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं एस एन का मान आ गया है हमारे पास, क्या चीज़ आ गया है, तो दो से दो कट गया जीरो, अब यहाँ पे दो एन और एन है, मतलब एन गुने में दो एन बटे में दो, ये यार है, ठीक है भाई, दो से ये दो कट गया। अब एस एन, एन का मान, एस एन का मान कितना हो गया, एन का वर्ग हो गया। यानी हम इस क्वेश्चन में क्या कह सकते हैं, इस क्वेश्चन में कहते हैं भाई एन पदों का योग कितना आ रहा है, तो एन पदों का योग आ रहा है हमारे पास एस एन बराबर में एन स्क्वायर, ठीक है। तो ये हमने निकाल लिया। तो ये क्वेश्चन कैसे निकला समझ में आ गया आपको कि भाई पहले इसने दिया था सात पदों का योग दे रखा था, वहां से निकाली हमने पहली समीकरण, फिर इसने दिया था सत्रह पदों का योग, वहां से निकाली हमने दूसरी समीकरण, दोनों समीकरण को हल हल किया विलोपन विधि से, ठीक है, इससे हल करके डी का मान निकाल लिया, ठीक है भाई। डी के मान को समीकरण एक में रखा तो उससे भाई ए का मान निकल गया। ए और डी जो तुम्हारे मान निकले हैं उसको किसमें रखा है, एस एन में रखा गया, ठीक है, एस एन में रखा हमने ए और डी का मान और रखते के साथ हमारा आंसर ये आ गया, तो एस एन का मान एन स्क्वायर में आ गया। आप बोलोगे सर एग्जैक्ट नहीं आया, एन में आ रहा है। बेटा जब एन की वैल्यू नहीं दे रखी तो एग्जैक्ट नहीं आएगी वो, ठीक है, वो एन की फॉर्म में ही आएगा, ठीक है, एस एन बराबर में एन स्क्वायर आएगा। ओके चलो भाई इसको आप नोट कर सकते हो, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और इसका भी ले सकते हो। उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन दे रखा है, यदि किसी एपी के प्रथम एन पदों का योग इतना दे रखा है, देखो क्या दे रखा है, इसमें हल की बात करें कि एन पदों का योग दे रखा है चार एन माइनस में एन का वर्ग, ये आपको दे रखा है, ठीक है। इसका प्रथम पद यानी एस वन, देखो देखो प्रथम पद की बात करें तो क्या होता है, प्रथम पद कहो या प्रथम पद का योग कहो, बात एक ही है। जैसे कि आपने लिखा दो चार छः आठ, इस तरह से समीकरण है। अब कहे भाई प्रथम पद का योग क्या होगा, तो पहला पद का योग तो पहला ही पद होगा। अगर कहे प्रथम दो पदों का योग क्या होगा, तो हम पहले को और दूसरे को जोड़ेंगे तभी तो दो पदों का योग होगा, ठीक है। लेकिन सिर्फ प्रथम पद का योग कहे तो वो अकेला ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं क्या, ठीक, इसमें आप कह सकते हो कि प्रथम पद निकालना है अर्थात एस वन कह रखा है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, एस वन निकालेंगे, इसमें एन की जगह एक रखेंगे तो चार गुने में एक माइनस में एक का वर्ग, और ये आ रहा है हमारा तीन, और यही आ रहा है आपका प्रथम पद, ए भी आ रहा है, ठीक है। चलो ठीक है, प्रथम दो पदों का योग, ठीक है, दो पदों के योग के लिए क्या है, तो भाई एस टू निकालना पड़ेगा। भाई दो पदों के योग के लिए क्या होगा, एस टू निकलेगा, और टू को इसमें रखते ही क्या हो जाएगा, चार गुने में दो माइनस में दो का वर्ग, ये आ रहा है। तो चार दूनी आठ में से चार गया, आठ में से चार गया तो बचा चार, यानी हम कह सकते हैं दो पदों का योग कितना आ गया, चार आ गया। तो यानी प्रथम पद हमने निकाल दिया है, प्रथम दो पदों का योग ये भी निकाल दिया है, दूसरा पद कैसे निकलेगा, तो यहाँ देखो, अगर मैं ऐसे एग्जाम्पल की बात कहूँ तो पहला पद तो एस वन तो दो आ रहा है इसमें, और एस टू कितना आएगा, तो ये आएगा आपका दोनों को जोड़ के आएगा, ठीक है, ये आएगा। अगर मैं एस टू में से एस वन को घटा दूं तो क्या बचेगा, तो यही बचेगा, यही बचेगा। यानी हम कह सकते हैं कोई भी पद जो निकालना होता है, कोई भी पद, जैसे कि मुझे ए टू निकालना है तो उसके लिए करना पड़ेगा एस टू माइनस में एस वन करना पड़ेगा। इसी हिसाब से एक फॉर्मूला आपका सीधे बनता है कि अगर आपको ए एन निकालना है तो उसके लिए आपको करना पड़ेगा एस एन माइनस में एस एन माइनस वन, ठीक है। ये फॉर्मूले को भी याद रखना, ए एन निकालने का फॉर्मूला है, ठीक है। एस एन माइनस में एस एन माइनस वन होता है, ठीक है। ये फॉर्मूले को बिल्कुल माइंड में सेट रखना, ठीक है। अब इसने कहा है क्या दूसरा पद क्या होगा, तो आपको ऐसे लिखना है, दूसरा पद कैसे निकालेंगे, तो दूसरा पद निकालना है तो उसके लिए आपको करना पड़ेगा दूसरे पद का योग माइनस में उससे पहला पद, मतलब पहले पद का योग करना पड़ेगा। अब ये क्या निकल रहा है, दूसरे पद का योग चार है और पहला पद कितना था, तीन था, तो इससे आप कह सकते हो कि दूसरा पद जो आ गया है वो एक आ गया है, ठीक है। तो इसको याद रखना, ठीक है, कि जैसे ही ए टू निकालना है तो S two minus S one, ठीक है ना, ऐसे ए एन निकालना है तो एस एन माइनस में N S N minus one. अगर आपको ए दस निकालना है तो एस दस माइनस में एस नौ, ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। जो क्वेश्चन में गिवन है उस अकॉर्डिंग हम क्वेश्चन को करेंगे। अगर ये गिवन है तो ये फॉर्मूला लगाएंगे, अगर ये सब नहीं गिवन है तो पुराने वाले फॉर्मूले जो चल रहे थे वो तो चल ही रहे हैं, ठीक है। चलो भाई, इसको मैं थोड़ा सा इरेज कर देता हूँ।
इस फॉर्मूले को नोट कर लेना, वैसे स्क्रीनशॉट ले लेना पहले से ही, वीडियो को पीछे करके भी देख लेना उसको, ठीक है, उसको माइंड में सेट कर लेना एकदम। चलो भाई, उसके बाद क्या है, इसी प्रकार तीसरे, दसवें और एनवें पद ज्ञात कीजिए। मतलब तीसरा पद भी निकालना है, दसवां पद भी निकालना है और एनवा पद भी निकालना है। अगर मुझे तीसरा पद निकालना है, ठीक है, तीसरा पद निकालना है तो मुझे करना पड़ेगा S three minus S two, यही करना पड़ेगा भाई। तीसरा पद निकालना है तो S three minus S two होगा। अब इसके लिए एस थ्री निकालना पड़ेगा। एस थ्री के लिए क्या होगा, इसमें पुट करेंगे तीन, भाई ये फॉर्मूला हमें दे रखा है ना शुरू में, शुरू में दे रखा था, तो तीन रखेंगे इसमें, चार गुने में तीन माइनस में तीन का वर्ग, तो चार तिया बारह में से तीन गया, बारह में से नौ गया तो तीन बचा, यानी एस थ्री आ गया तीन, ठीक है। अगर मैं ए थ्री की बात करूं तो एस थ्री तीन आएगा और एस टू, एस टू कितना था हमारे पास, तो एस टू हमारे पास आ रखा है चार, यानी आ रहा है माइनस एक, यानी हम कह सकते हैं ए तीन जो आ गया वो माइनस एक आ गया, ठीक है भाई, ठीक है। नेक्स्ट हमें कहा है दसवें पद, दसवां पद निकालना है, तो दसवां पद कैसे निकलेगा, तो दसवें पद के लिए हमें एस दस भी पता होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि दसवां पद अगर मुझे निकालना है तो करना पड़ेगा ए दस, सॉरी एस दस माइनस में एस नौ, ये करोगे तभी दसवां पद निकलेगा, ठीक है। अब इसके लिए क्या करना पड़ेगा, एस दस, एस दस मतलब इसमें दस रखेंगे, तो दस रखते क्या हो जाएगा, चार गुने में दस माइनस में दस का वर्ग, ये आ रहा है एस दस के लिए, इसके लिए, ठीक है। जब नौ पुट करेंगे तो नौ रखना पड़ेगा यहाँ पे, तो नौ रखते क्या हो जाएगा, चार गुने में नौ माइनस में नौ का वर्ग, ये चीज़ है। चलो ठीक है, इसको अगर सॉल्व करते हैं तो चार दाएं चालीस और चालीस में से सौ गया, भाई चालीस में से सौ जाएगा तो कितना बचेगा, साठ बचेगा, तो यहाँ कह सकते हैं भाई माइनस साठ आ गया, ठीक है। इधर की बात करें नौ चौक छत्तीस हो रहा है और नौ में इक्यासी, ठीक है, छत्तीस में से इक्यासी गया तो ये कितना आ जाएगा, चालीस, इकतालीस और पैंतालीस, माइनस पैंतालीस आ रहा है जो कि प्लस हो जाएगा, ठीक है, ये आ गया। अब हम साठ में से पैंतालीस घटाएंगे, भाई साठ माइनस का है ना, पैंतालीस घटाएंगे तो माइनस पंद्रह आ रहा है, यानी हम कह सकते हैं कि दसवां पद कितना आ रहा है, माइनस पंद्रह आ रहा है। चलो भाई ठीक है, ये भी हो गया, इतना आप नोट कर सकते हो। उसके बाद हमें निकालना है एनवा पद भी निकालना है, तो एनवा पद दूसरी स्लाइड पे निकाल लेते हैं भाई। एनवे पद के लिए अभी फॉर्मूला लिखवाया था क्या, एस एन माइनस में एस एन माइनस वन, ये लिखवाया था हमने, ठीक है। चलो भाई इसमें क्या कर सकते हैं, एस एन की बात करें तो वो हमें दे रखा है चार एन माइनस में एन का वर्ग, ये हमें दे रखा है क्वेश्चन में, दे रखा है क्वेश्चन में, एस एन का मान क्या गया, ठीक है।
उसके बाद दे रखा है एस एन माइनस वन यानी चार एन माइनस एक माइनस में एन माइनस एक का वर्ग, ये दे रखा है, ठीक है भाई। इसको अगर सॉल्व करते हैं तो चार एन माइनस में एन का वर्ग है, ठीक है, इसको अंदर गुना करोगे तो चार एन माइनस में चार बचेगा, ठीक है, और इधर गुना करेंगे तो क्या आएगा, ए का वर्ग प्लस बी का वर्ग और माइनस में टू ए बी, इसका माइनस सारे साइन चेंज हो जाएंगे, ब्रैकेट के बाहर माइनस है इसलिए, ठीक है ना। तो इसको वर्ग जैसे खोलोगे इसमें चेंज हो जाएंगे, तो पहले का वर्ग ये होता है प्लस में, ये प्लस में और ये माइनस में होता है, लेकिन बाहर माइनस था इसलिए साइन इसके चेंज हो गए हैं, ठीक है। चलो भाई, अब इसमें हम देख सकते हैं क्या बचा, चार एन है माइनस में एन का वर्ग है, माइनस में चार एन, चार एन में से दो एन, छः एन होगा तो माइनस छः एन होगा, ठीक है। ये माइनस प्लस हो जाएगा, ये माइनस प्लस हो जाएगा और ये माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है। इसको हम लिख सकते हैं, क्या क्या चीज़ लिख सकते हैं भाई, आ, चार में से छः गया माइनस दो बचेगा, एन स्क्वायर में से एन स्क्वायर कट गया, ठीक है, चार में से छः गया दो बचा, चार एक पाँच बचा है, मतलब पाँच माइनस में छः एन, सॉरी दो एन, ठीक है। चार में से छः गया माइनस दो और चार और एक पाँच, यानी हम कह सकते हैं यहाँ पर एनवा पद जो आ गया है वो क्या आ गया है, पाँच माइनस में दो एन आ गया, ये आ गया, ठीक है। एक तो ये तरीका हो गया आपका जो मैंने बता दिया भाई, इस तरीके से हमने इस फॉर्मूले को लिया, कौन सा फॉर्मूला था हमारे पास, तो ये फॉर्मूला लिया हमने और इसके अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन को सॉल्व किया हमने। या फिर एक और तरीका ये है कि इसका हम श्रेणी बना लेते हैं, एक बार श्रेणी बन गई तो हम सारी चीज़ें बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, एक स्लाइड और ले लेता हूँ यहाँ पे जिसमें आपको बता दूंगा। इसके अकॉर्डिंग एस एन हमें दे रखा था, इसी क्वेश्चन को मैं क्या लेता हूँ, एस एन बराबर में दे रखा था चार एन माइनस में एन का वर्ग, यही है। अगर मैं एस वन निकालता हूँ तो चार गुने में एक माइनस में एक का वर्ग यानी तीन, ये आ गया एक। एस टू निकालता हूँ तो ये आ रहा है चार गुने में दो माइनस में दो का वर्ग यानी चार दूनी आठ में से चार गया चार बचेगा, ये आ गया आपका ए टू आ गया, दूसरा पद आ गया, सॉरी एस टू है तो ए टू नहीं है। ए टू निकालेंगे तो कैसे निकलेगा भाई, इसमें से इसको माइनस कर देते हैं, इसमें से इसको माइनस कर देंगे, क्योंकि एस टू का हमें क्या पता है, एस टू का मतलब होता है ए वन प्लस में ए टू होता है, यही होता है। इस ए वन, ये ए वन ही तो था, इसको उठा के यहाँ रखेंगे, इसको उठा के यहाँ रखेंगे तो हम क्या कर सकते हैं, चार बराबर में ए वन है मतलब तीन है प्लस में ए टू है, इसको इधर भेजेंगे तो ए टू का मान कितना आ गया, चार आ गया। चलो ठीक है, यानी हमारा जो सीरीज बन रहा है वो क्या बन रहा है, तीन बन रहा है, पहला पद तीन है, दूसरा पद कितना आ गया, इस तीन को सॉरी इधर माइनस करेंगे तो कितना आएगा, एक बचेगा, ठीक है। एक आ रहा है मतलब दो दो घटता जा रहा है, यानी माइनस एक आएगा माइनस तीन आएगा, इस तरह से चलता जा रहा है, ठीक है। अब इसने कहा था भाई पहला पद दूसरा पद हमने निकाल दिया था, दूसरे पदों का योग वो भी निकाल दिया था। उसके बाद क्वेश्चन में कहा गया था कि इसी प्रकार तीसरे, दसवें और एनवे पद निकालने हैं तो तीसरा पद क्या आएगा, तीसरा पद यहीं से देख सकते हो, तीसरा पद माइनस एक आ गया, ठीक है। तो अगर मुझे तीसरा पद निकालना है तो ए प्लस दो डी आएगा, ठीक है। और यहाँ के अकॉर्डिंग डी कितना आ रखा है, यहाँ के अकॉर्डिंग डी आ रखा है हमारे पास माइनस दो, ठीक है। तीसरा पद का है तो ए प्लस दो डी आएगा, ए कितना है हमारे पास तीन और दो, डी की बात करें तो माइनस दो यानी कि माइनस वन, जो कि हम पहले ही निकाल चुके हो तो, ठीक है, ठीक है। लेकिन करके कभी कभी क्वेश्चन में शो करके दिखाना होता है, ठीक है। डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन जो है, लिखने वाले क्वेश्चन जो है उसमें शो करके दिखाना होगा, इसलिए हम इसको दोबारा करके दिखाएंगे, ठीक है। ए थ्री आ गया, उसके बाद कहा था ए टेन निकालने के लिए, ए टेन होता है ए प्लस नौ डी होता है। ए कितना है हमारे पास, तो ए हमारे पास दे रखा है तीन और डी दे रखा है माइनस दो, तीन प्लस में नौ गुने में माइनस दो, ये आ गया। तो तीन नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह मतलब माइनस अट्ठारह, इसको करेंगे माइनस पंद्रह आ गया, ये भी इतना आ गया, ए दस हमारा माइनस पंद्रह आ गया, ठीक है। यही चीज़ हमारे पास आ रखा था, ए दस माइनस पंद्रह आ रखा था, ठीक है। उसके बाद ए एन बोला है, एनवा पद निकालना है, तो एनवे पद के लिए क्या होगा, ए एन हो जाएगा, जो कि हो जाएगा ए प्लस एन माइनस एक गुने में डी। ए का मान कितना है, तो ए का मान हमें दे रखा है, कहाँ गया ए का मान, ए का मान दे रखा है तीन और डी का मान है माइनस दो, ये माइनस दो आ गया, इसको अंदर गुना करते कितना आ गया, माइनस दो एन प्लस दो, ये ए एन आ गया, ठीक है। ये आंसर हमारा यहाँ से भी आ गया और ये आंसर हमने थोड़ी देर पहले भी निकाला था, ठीक है, यही आंसर हमने थोड़ी देर पहले भी निकाला था। हम्म, देखो यही आंसर हमने यहाँ पर भी निकाला था, ठीक है, और यही आंसर हमने यहाँ पे भी निकाला था। तो अब आपको डिसाइड करना है भाई इजी कौन सा समझ में आया आपको, कौन से में मज़ा आया आपको, कि ये वाला आपका डायरेक्टली, इसमें हमने पहले श्रेणी निकाली और उसके बाद हमने जो कहा वो निकाल दिया, या फिर दूसरा क्या है जो हमारा उस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग था, ये फॉर्मूले के अकॉर्डिंग था वैसे हमने निकाला, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आप कैसे भी कर सकते हो। तो हम इसको करते हैं इरेज और आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखा, ऐसे प्रथम चालीस घन पूर्णांकों सॉरी धन पूर्णांकों का योग ज्ञात कीजिए जो छः से विभाजित होते हैं। धन पूर्णांक मतलब पॉजिटिव इंटीजर, उससे चल रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं भाई छः से विभाजित होने वाले, छः से विभाजित वाले पहले चार कौन से हैं, तो छः है, बारह है, छः तिया अट्ठारह है, छः का पहाड़ा चालीस पर चल रहा है, तो चालीस में क्या होगा, छः चौक चौबीस, दो सौ चालीस आएगा, ये आएगा भाई, भाई अंतिम छः चालीस है तो छः चौक चौबीस होगा, ठीक है ना। तो ये हमारे पास हो गया। अब इसमें देख सकते हैं ए का मान छः है, डी का मान छः है और ए चालीस जो है वो दो सौ चालीस है, ठीक है। तो अब क्या कहा है, इनका योग निकालना है, सबको जोड़ना है, तो कैसे जोड़ेंगे, तो इसको जोड़ेंगे हम, एस कितना है, चालीस है, ये तीस दस नहीं है, चालीस है, एस चालीस निकालना है तो चालीस के लिए क्या होगा, चालीस बटे में दो और ए प्लस में ए चालीस, यही होगा, ठीक है। इस दो से इसको काटा, ये बीस आ गया, तो हम कह सकते हैं इसको बीस कह सकते हैं, और ए का मान कितना है छः है, और ए चालीस का मान कितना है दो सौ चालीस है, ठीक है भाई। इसको कह सकते हैं बीस और ये दो सौ छियालीस आएगा, ठीक है। इसको जब गुना करते हैं दो से तो ये कितना हो जाएगा, मतलब बीस से गुना करेंगे तो ये आएगा चार सौ बानवे, ये आएगा हमारे पास। यानी हम कह सकते हैं एस चालीस जो है वो है चार हज़ार नौ सौ बीस, चार हज़ार नौ सौ बीस रुपये हो गए, मतलब रुपये कह रहा हूँ मैं, इतने हो गए जो आ गया चार हज़ार नौ सौ बीस आ गया, वो भी एस चालीस। मतलब ये जो पद आए हैं आपके छः से बढ़ते क्रम में दो सौ चालीस तक, इन सारे पदों का जो योग है, योग कितना आ रहा है चार हज़ार नौ सौ बीस आ रहा है, ठीक है। तो आप इसको नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी स्कूल के विद्यार्थियों के उन समग्र शैक्षिक प्रदर्शन के लिए, उनके समग्र शैक्षिक प्रदर्शन के लिए सात नगद पुरस्कार, मतलब कोई प्रोग्राम हुआ था शिक्षा के अकॉर्डिंग और उसमें कुछ पुरस्कार प्रोवाइड किए गए थे, ठीक है ना, पुरस्कार दिए गए थे, गिफ्ट दे रहे हैं, के लिए सात सौ रुपये राशि रखी गई, सात सौ रुपये वो भाई गिफ्ट में देना है। यदि प्रत्येक पुरस्कार अपने से ठीक पहले पुरस्कार से बीस कम है, मतलब एक पुरस्कार अगर सौ रुपये का है तो अगला एक सौ बीस का होगा, उसके अगला एक सौ चालीस का होगा, ठीक है, यानी इस तरह से चल रहा है, सब में डिफरेंस जो है बीस का है, ठीक है। तो प्रत्येक पुरस्कार का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। चलो भाई, तो यहाँ हम देख सकते हैं कि भाई आ, प्रत्येक पुरस्कार का मान ज्ञात करना है, तो यहाँ पर कह सकते हैं डी का मान कितना आ रहा है, तो बीस, क्योंकि इसने कहा है अंतर जो है, सबका अंतर जो है बीस बीस का है, ठीक है। और इसने कहा हुआ है क्या, इसने कह रखा है भाई कुल पैसा जो इसके पास है वो सात सौ रुपये है, यानी सातों पुरस्कार को जोड़ने पे कितना आ रहा है, तो जोड़ने पे सात सौ ही आ रहा है, ठीक है। तो हम कहेंगे इसमें एस सात जो है वो सात सौ दे रखा है। चलो भाई, दो चीज़ें हमें पता है इसके अंदर, तो अब इसमें बताना है कि भाई प्रत्येक पुरस्कार कितने कितने रुपए के थे, ये निकालना है। यानी एन का मान कितना आ गया, ये भी सात आ गया। अब एस सात की बात करा जाए तो फॉर्मूला क्या लगेगा, सात बटे में दो, दो ए प्लस में छः और डी आएगा, और डी कितना है बीस है, यही आएगा, ठीक है भाई। इस एस सात की बात करें, या फिर मैं अभी फिलहाल डी ही लिख लेता हूँ, अगले लाइन में लिख देंगे उसको, ठीक है। इसमें एस सात की बात करें तो एस सात कितना है, तो सात सौ है, तो लिखा है यहाँ पे सात सौ बराबर में सात बटे में दो, दो ए, ए कितना है हमारे पास, तो ए तो निकालना ही है हमें, पहला पद निकाल लेते हैं।
छः डी, डी कितना हमारे पास बीस रुपये के हिसाब से बढ़ रहा है, ठीक है, नीचे आ गया। इस दो को उठा के ऊपर भेजेंगे, सात को नीचे ले आएंगे, ठीक है भाई, सात सौ गुने में दो बटे में सात, ठीक है, बराबर में दो ए प्लस में एक सौ बीस, सात से इसको काटा सौ आ गया, सौ दूनी दो सौ, ठीक है, दो सौ आ गया। इस एक सौ बीस को उठा के इस साइड लेके आएंगे तो माइनस एक सौ बीस आ जाएगा, बराबर में दो ए आ गया। ये आ गया आपके पास अस्सी बटे में दो, यानी कि जो पहला पुरस्कार है वो कितने रुपए का है, चालीस रुपए का। जो पहला पुरस्कार मिला है, पहले बच्चे को पुरस्कार मिला है वो कितने का है, चालीस रुपए का मिला है, ठीक है भाई। ये कितना आ गया, दो सौ आ गया, एक सौ बीस, अस्सी, चालीस, ठीक है। पहला पुरस्कार कितने का है, चालीस रुपये का आ गया, चलो भाई ठीक है। अब बताना है भाई प्रत्येक पुरस्कार का मान ज्ञात कीजिए। तो पहला अगर चालीस का है तो दूसरे के लिए मैं दूसरी पे लिख लेता हूँ, पहला अगर चालीस का है तो अंतर कितना है, बीस बीस का, तो भाई अगला कितना होगा, साठ, अगला अस्सी, फिर सौ, एक सौ बीस और एक सौ चालीस और एक सौ साठ, ये आ गया। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं सातों पुरस्कार किस हिसाब से होंगे। तो पहला पुरस्कार ये आएगा, दूसरा पुरस्कार ये आएगा, एक मिनट, यानी इसमें कह सकते हैं पहला पुरस्कार ये आएगा, दूसरा पुरस्कार ये आएगा, तीसरा पुरस्कार ये है, चौथा पुरस्कार ये है, पांचवा पुरस्कार ये है और छठा पुरस्कार ये है और सातवां पुरस्कार ये है। मतलब ये सातों पुरस्कार आपको मिल गए, ठीक है, ये सात पुरस्कार मिल गए इसके अंदर। चलो भाई ठीक है, तो हम कह सकते हैं भाई सातों पुरस्कार जो किस किस हिसाब से मिले हैं, तो चालीस साठ, चालीस साठ, मतलब इस तरह से चीज़ें आपके ये छः सात पुरस्कार मिल चुके हैं। चलो भाई इसको आप नोट कर सकते हो। फिर आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हम्म, अब ये क्वेश्चन हमारे पास है, दो सौ लट्ठे हैं भाई, लट्ठों का क्या करा है, एक ढेर सा लगा दिया है। चलो भाई, और टोटल लट्ठे आपके पास कितने हैं, तो दो सौ लट्ठे हैं, ठीक है। के ढेर के रूप में इस प्रकार रखा जाता है कि सबसे नीचे वाली पंक्ति में कितने लट्ठे हैं, बीस लट्ठे, यानी पीछे नीचे वाली पंक्ति में बीस लट्ठे हैं, ठीक है। उसके अगले में मतलब पहले में बीस, दूसरे में उन्नीस, फिर अट्ठारह, इस तरह से चलते जा रहे हैं, ठीक है भाई। ये दो सौ लट्ठे कितनी पंक्तियों में रखे गए हैं, मतलब इसको रखने में कितने पंक्तियां होंगी, कितने पंक्तियों में जाकर ये लट्ठे खत्म हो जाएंगे, ठीक है भाई। टोटल तो दो सौ ही है, पहले में बीस, उन्नीस, अट्ठारह ऐसे रखते जाओगे तो कहीं ना कहीं ऊपर जाकर तो खत्म तो होगा, ठीक है। तो वही पूछ रहा है कितने पंक्तियों में खत्म होगा। और उसके बाद कहा है कि जो सबसे ऊपर वाली पंक्ति है उसके अंदर सबसे ऊपर पंक्ति में कितने लट्ठे होंगे। तो क्या है, जनरली अगर कोई क्वेश्चन आपसे ऐसे पूछता तो आप बोलते हैं यार ये निकालना तो पॉसिबल भी नहीं है, पता नहीं कैसे निकालेंगे ये। लेकिन आपने ये समांतर श्रेणी पढ़ ली है और इस समांतर श्रेणी पढ़ने से आपका दिमाग हो गया है खुल, अब आप चीज़ें निकाल सकते हो, क्योंकि आपको दिख रहा है यहाँ पर एक पैटर्न, पैटर्न दिख रहा है कि भाई एक एक घटता जा रहा है और टोटल हमारे पास दो सौ है। इस पैटर्न को आपने पहचाना, ये कि ये समांतर श्रेणी है और उसी के अनुसार आप बड़े आसानी से निकाल लोगे।
ठीक है ना। पहले अगर नॉर्मली जनरली कहा जाए तो निकालना बड़ा मुश्किल, भाई कैसे निकलेगा, दिमाग खराब हो जाएगा। लेकिन आप पढ़ रहे हो भाई, कहते हैं ना हर चीज़ लाइफ में जुड़ी रहती है, लाइफ से कनेक्टेड। आप पढ़ोगे तो आपका नॉलेज बढ़ेगा और उसके साथ आप बहुत से काम ऐसे कर सकते हो जो जनरली नहीं कर सकता कोई इंसान, ठीक है। तो पढ़ाई लिखाई बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर देखते हैं कैसे ये होगा। तो यहाँ की बात करते हैं तो इसमें हमने देखा है कि पहले वाले में, पहले वाले में दे रखा है भाई, पहले वाले में आपको दे रखा है बीस लट्ठे, उसके बाद अगले वाले में क्या है उन्नीस लट्ठे हैं। यानी इसकी श्रेणी की बात करूं मैं, श्रेणी की बात करूं तो बीस है, उन्नीस है, अट्ठारह है, सत्रह है और इस तरह से बढ़ता जा रहा है, ठीक है। इस अकॉर्डिंग कहा जाए तो ए आ रहा है बीस, ठीक है, डी कितना आ रहा है तो एक एक घट रहा है, घटने का मतलब माइनस एक आ गया। अब बात करते हैं एस एन, एस एन मतलब कुल कितने जा रखे, टोटल मतलब टोटल लट्ठे जो होते हैं भाई, सबको जोड़ा तभी तो एस एन आया, तो कुल कितना है ये, ये आपके पास दो सौ है, ठीक है भाई। यहाँ से हमें निकालना है क्या, हमें निकालना है एन भी निकालना है और ए एन भी निकालना है, दोनों चीज़ निकालनी है, ठीक है। ये आ गया। अब मैं बात करूं एस एन की, तो एस एन का फार्मूला क्या होता है, एस एन का फार्मूला होता है एन बटे में दो, ठीक है, दो ए प्लस में एन माइनस एक गुने में डी, ठीक है। एस एन का मान कितना है तो दो सौ है, ये कितना है एन बटे दो, दो ए, ए कितना है हमारे पास, तो ए है हमारे पास बीस, एन माइनस में एक गुने में डी कितना है तो माइनस एक है, ठीक है। इस दो को उठा के इधर भेज दिया, मतलब आ गया चार सौ, एन यही रहने दिया, <clears throat> ये आ जाएगा बीस दूनी चालीस, इसको अंदर गुना किया तो माइनस एन प्लस एक नीचे हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें क्या कर सकते हैं हम, इसमें हम चार को एन को अंदर गुना कर देंगे, एन को अंदर गुना करते क्या आ रहा है चार सौ बराबर में चालीस और इकतालीस एन हो जाएगा और माइनस में एन स्क्वायर, ठीक है, ये चीज़ आ गया। इसको उठा के इस साइड ले आते हैं तो यहाँ हमारे पास आ गया एक समीकरण <clears throat> एन का वर्ग माइनस में इकतालीस एन प्लस में चार सौ, ठीक है, इक्वल टू में जीरो। तो यहाँ पर हमने देखा एक समीकरण आ गई है, तो इसको सॉल्व करने पे एक समीकरण आ गई है। अब इस समीकरण को करेंगे हल कैसे, गुणनखंड विधि से। चलो भाई इसमें लिख सकते हैं ये एन स्क्वायर। देखो गुणनखंड विधि की बात है तो यहाँ पर क्या देखेंगे हम, यहाँ पर हम देख रहे हैं भाई चार सौ लाना है, इसको तोड़ेंगे। किस तरीके से तोड़ेंगे भाई, तो किस तरीके से तोड़ने का मतलब इसको ऐसे तोड़ेंगे भाई जोड़ने पे तो इकतालीस है और गुना करने पे चार सौ है, तो इसका कितना हो जाएगा, तो इसको हम कर सकते हैं सोलह और पच्चीस से। चलो भाई यहाँ करा हमने माइनस सोलह एन और माइनस पच्चीस एन प्लस में चार सौ, ठीक है। अब सोलह को पच्चीस से गुना करोगे तो चार सौ आएगा और सोलह और पच्चीस को जोड़ोगे तो इकतालीस आएगा। चलो भाई बहुत बढ़िया। यहाँ पर एन को हमने कॉमन ले लिया, एन माइनस में सोलह आ गया, इसमें से पच्चीस कॉमन ले लिया तो ये आ गया एन माइनस में सोलह हो गया, ठीक है। एन माइनस में सोलह कॉमन ले लिया, इन दोनों को कॉमन ले लिया, बचा क्या एन माइनस में पच्चीस।
ठीक है, बराबर में ज़ीरो। ओके, अब यहाँ से एन का मान निकालेंगे तो एन का मान कितना आ रहा है, तो एन का मान आ रहा है सोलह, एन का मान कितना आ रहा है तो पच्चीस। यानी अब हम यहाँ कह सकते हैं एन का मान सोलह भी हो सकता है और पच्चीस भी हो सकता है। ठीक है, चलो भाई अब इसको चेक करते हैं कि क्या पता कोई गलत तो नहीं है, सोलह या पच्चीस कोई गलत तो नहीं है। चलो चेक कैसे करेंगे भाई, तो चेक करने के लिए यहाँ पर देखो ये तो पता चल गया भाई सोलह सोलह पद हो सकते हैं या फिर पच्चीस पद, पच्चीस था कितना था, हाँ पच्चीस पद था। तो क्योंकि चेक देखो उस पर हो जाएगा जब इसने क्वेश्चन में क्या रखा है, सबसे ऊपर वाली पंक्ति में कितने लट्ठे होंगे। सबसे ऊपर वाली पंक्ति का मतलब क्या है, ए एन निकालना है, ठीक है। अब ए एन निकालना है मतलब हमें निकालना पड़ेगा ए सोलह। भाई ए सोलह का मतलब क्या है, सोलहवें में, सोलहवें पंक्ति में कितने लट्ठे हैं। ए सोलह के लिए क्या हो जाएगा, ए प्लस में पंद्रह डी, और ये कितना आ रहा है, ए कितना है हमारे पास, तो ए है बीस और डी है माइनस एक। चलो भाई पंद्रह गुने में माइनस एक, और ये बीस में से पंद्रह गया और बचा पाँच, यानी इस अकॉर्डिंग कह रहे हैं कि सोलहवें नंबर पे जो लट्ठे हैं वो पाँच लट्ठे हैं। ठीक है भाई, अगर मैं कहूँ कि पच्चीस की बात करें तो कितना आएगा, तो ए प्लस में पच्चीस डी आएगा, चौबीस डी आएगा। अब इसमें देखें तो ए है बीस और प्लस में चौबीस गुने में माइनस एक, इसको गुना करते ही कितना आ रहा है, ये आ जाएगा माइनस चार। अब क्या ये पॉसिबल है कि लट्ठों को माइनस में रखा जाए? नहीं पॉसिबल। जब ये पॉसिबल नहीं है तो यानी हमने यहाँ पे क्या कहा, एन का मान सोलह आया था और एन का मान पच्चीस आया। जब एन का मान सोलह आया, जब एन का मान सोलह आया तो फिर ए एन आया था पाँच, जब एन का मान पच्चीस आया तो ए एन आया माइनस चार, और माइनस चार पॉसिबल नहीं है भाई, माइनस में लट्ठे नहीं रखे जा सकते। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं पंक्तियों की संख्या, जो पंक्तियां हैं की संख्या कितनी होगी, सोलह होगी, ठीक है ना। और सोलहवें पंक्ति में पांच लट्ठे होंगे, ठीक है, ये आप लिख सकते हो। पंक्तियों की संख्या कितनी आ रही है, सोलह आ रही है, और सोलहवें पंक्ति में कितने लट्ठे हैं, तो पांच लट्ठे हैं। चलो भाई यहाँ से हमने इस क्वेश्चन को कंप्लीट कर लिया। और यहाँ पर मैं बताता हूँ एनसीईआरटी के जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे सबको हमने कर लिया क्लियर, ठीक है। यानी आप इस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो एग्जाम आप देने जा रहे हो और आपने ये वीडियो कंप्लीट देख ली है, यानी समझ लेना आपकी रिवीजन बहुत तगड़ी हो चुकी है, ठीक है ना। तो ये बिल्कुल आपके लिए, आपके point exam point of view के लिए बिल्कुल बनाया गया है। और बाकी मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि मैग्नेट ब्रेन जो है वो 100% फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करता है केजी से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के लिए। और मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि इसके कंटेंट आपके यूट्यूब पे तो मिल ही जाते हैं, यूट्यूब पे बहुत से कंटेंट हैं, लेकिन अगर आपको कंटेंट चाहिए, कहते हैं सिस्टमेटिक तरीके से पूरी प्लेलिस्ट मिल, बन के मिले आपको, तो उसके लिए आपको आप आइए मैग्नेट ब्रेन की वेबसाइट पर। मैग्नेट ब्रेन की वेबसाइट पर जैसे ही आप click करेंगे यहाँ पर आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा, यहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन, फ्री रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और इसके अंदर आप देखोगे कि यहाँ पर सारी क्लास अवेलेबल है, आप किसी भी क्लास के कोई से भी कोर्स को आप यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हैं, ठीक है, बिल्कुल फ्री। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि एक दो क्लास आपने देखी उसके बाद परचेज का ऑप्शन आ जाए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। फ्री मतलब बिल्कुल फ्री और बिल्कुल क्वालिटी कंटेंट मिलेगा मिलेगा आपको। तो यहाँ पर क्या है, आप कोई भी क्लास सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप अभी हिंदी मीडियम पढ़ रहे हैं तो हिंदी मीडियम पर जैसे ही click करोगे, click करते के साथ कुछ टीचर्स यहाँ पर आपके सामने ऐसे आ जाएंगे, जैसे आप मेरी क्लास देख रहे हैं तो इस पर वॉच नाउ पर click करेंगे और वॉच नाउ पर click करते के साथ यहाँ पर जितने भी हमने टॉपिक Cover कर रखे हैं, जितने भी टॉपिक हमने Cover कर रखे हैं उसमें से कोई भी टॉपिक आपको पढ़ना है, आप जस्ट उस पर click कीजिए, ठीक है। यहाँ मतलब सिस्टमेटिक तरीके से आपको टॉपिक वाइज मिल जाएंगे, टॉपिक पे बस आप click कीजिए, click करते उसके बाद आपकी वीडियो स्टार्ट हो जाएगी और वीडियो स्टार्ट हो जाएगी तो आप उस वीडियो को बड़े आसानी से देख सकते हैं, उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। और इस चीज़ को आप अपने दोस्तों में, जो आपके क्लासमेट्स हैं, रिलेटिव्स हैं, जो भी आपके जान पहचान हैं, जो केजी से ट्वेल्थ तक के क्लास में पढ़ रहे हैं, उनको आप ये चीज़ सजेस्ट करते हो, जैसे उनका भी फ़ायदा हो सकता है। और आप लोगों को बताऊं कि Magnet Brains Hindi medium के साथ भी है, हिंदी मीडियम भी प्रोवाइड करा रहा है आपके साथ, तो 100% फ्री एजुकेशन हिंदी मीडियम में छठी से लेकर बारह बारहवीं तक भी है। और ये भी अगर कोई हिंदी मीडियम की क्लासेस वाले भी है तो उनको भी आप सजेस्ट कर सकते हैं कि भाई यहाँ पर आपको बेस्ट कंटेंट मिलने वाला है, बेस्ट वीडियोज़ मिलने वाली है, ठीक है, और उनको बहुत फ़ायदा होगा। और आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर तो आप करते रहिए। Okay bye, thank you.